इस लेक्चर के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं पल्मोनरी असेसमेंट के बारे में, जिसमें हम लोग नॉर्मल और एबनॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करेंगे, एबनॉर्मल चेस्ट के शेप के बारे में डिस्कस करेंगे और normal and abnormal breathing sounds वगैरह को हम लोग यहाँ पे समझेंगे। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से भी क्वेश्चन जो है अक्सर एग्जाम्स के अंदर रिपीट होते रहते हैं डियर। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज का लेक्चर आपकी सक्सेस की मनोकामना के साथ में। तो यस डियर, तो सबसे पहला पॉइंट है अपना आज के इस लेक्चर का, which is breathing abnormality assessment. तो ब्रीथिंग एबनॉर्मलिटी असेसमेंट यानी पूरा का पूरा अपना जो आज का लेक्चर है वो रेस्पिरेटरी असेसमेंट के ऊपर यानी पल्मोनरी असेसमेंट के ऊपर ही बेस रहेगा। सबसे पहले बात करेंगे ब्रीथिंग असेसमेंट। तो देखिए ब्रीथिंग असेसमेंट की एबनॉर्मलिटी, उससे पहले एबनॉर्मलिटी को असेस करने पहले हम नॉर्मल ब्रीथिंग पढ़ चुके हैं। जैसे कि मैंने बात करा ब्रीथिंग जो है उसमें दो चीजों को असेस करते हैं। कितनी चीजों को असेस करते हैं डियर? दो चीजों को हम लोग असेस करते हैं। पहला yes dear respiratory rate, respiratory rate and second assess करते हैं डियर रेस्पिरेटरी डेप्थ, डेप्थ इसे अपन बोलते हैं dear respiratory rate and depth को एक साथ अपन क्या बोलते हैं dear? Assess rhythm. Yes dear, इनको दोनों को एक साथ क्या बोलते हैं अपन? रिदम ऑफ रेस्पिरेशन कहेंगे। रिदम ऑफ रेस्पिरेशन में दो चीजें हम लोग पढ़ते हैं, respiratory rate and respiratory depth. तो रेस्पिरेटरी रेट का मतलब क्या है? एक मिनट में अपन कितनी ब्रीथ लेते हैं, ऑलरेडी पढ़ा है अपन ने। यस डियर, तो एक मिनट के अंदर यस डियर कितनी ब्रीथ लेते हैं। तो लाइक अगर एडल्ट की बात करें तो याद रखिएगा 12 से 16 ब्रीथ पर मिनट, ब्रीथ पर मिनट। और अगर न्यूबॉर्न की बात करें, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है डियर, काफी बार पूछा जाता है। न्यूबॉर्न के अंदर बात करें तो 30 से 60 breath per minute, very important question. तो न्यूबॉर्न की ब्रीथ कितनी होती है डियर? 30 से 60। एडल्ट की कितनी होती है? 12 से 16। अगर मैं बोलूं, अगर एडल्ट के अंदर अपन मान लीजिए एक चीज ले लेते हैं, एडल्ट के अंदर ब्रीथ जो है रेट 16 से ज्यादा है, 20 से ज्यादा है, तो उसे क्या कहेंगे? टेकिपनिया कहेंगे। और अगर 12 से कम है तो उसे क्या कहेंगे डियर? ब्रेडिपनिया कहेंगे। ये आगे मैं लिखवा दूंगा, ठीक है। अब आती है डियर रेस्पिरेटरी डेप्थ। तो डेप्थ का मतलब कितनी गहरी सांस लेते हैं। तो नॉर्मल रेस्पिरेटरी डेप्थ है उसे अपन टाइडल वॉल्यूम से नापते हैं, टाइडल वॉल्यूम से नापते हैं, जो कि कितना होता है डियर? 500 ml पर ब्रीथ होता है। टाइडल वॉल्यूम कितना होता है? एक ब्रीथ में आप 500 ml एयर इनहेल करते हो। अगर ये कम हो जाए, यस डियर, तो रेस्पिरेटरी डेप्थ है वो कम हो जाए या ज्यादा हो जाए, तो अगर रेस्पिरेटरी डेप्थ इंक्रीज हो जाए तो उसे क्या कहेंगे डियर? उसे कहेंगे हाइपरपनिया। और अगर डिक्रीज हो जाए रेस्पिरेटरी डेप्थ तो उसे क्या कहेंगे? हाइपोपनिया कहेंगे। ऐसे ही मैंने बोला रेट अगर इंक्रीज हो जाए तो उसे क्या कहेंगे डियर? टेकिपनिया।
और अगर रेट डिक्रीज हो जाए तो उसे क्या कहेंगे डियर? ब्रेडीपनिया। देखिए आज हम लोग टर्मिनोलॉजी समझेंगे। अगर रेट डिक्रीज हो, इंक्रीज हो जाए तो टैकीपनिया, रेट रेस्पिरेशन की रेट डिक्रीज हो जाए तो ब्रेडीपनिया। ऐसे ही डेप्थ ऑफ रेस्पिरेशन, नॉर्मल आप 500 एम एल हवा अंदर लेते हो तो डेप्थ ऑफ रेस्पिरेशन अगर इस तरीके से होने लग जाए तो उसे क्या कहेंगे डियर? हाइपरपनिया। और कम ब्रीथ ले रहा है, सेलो ब्रीथिंग ले रहा है, हाइपरपनिया का मतलब, हाइपोपनिया का मतलब होता है dear shallow breathing, shallow, slow नहीं, सेलो, सेलो का मतलब हल्की ब्रीथ लेना, विच इज हाइपोपनिया और हाइपरपनिया। समझिएगा, डेप्थ एबनॉर्मल हो जाएगा तो ये कहलाएगा, रेट, रेट एबनॉर्मल हो जाएगी तो टेकिपनिया या ब्रेडिपनिया कहलाएगा। दोनों में अंतर समझ लीजिएगा। और अगर ये सब कुछ नॉर्मल है, मैं बोलूं नॉर्मल रिदम है, नॉर्मल रिदम है, नॉर्मल रिदम है, यानी रेट भी नॉर्मल है और रेस्पिरेशन की डेप्थ भी नॉर्मल है। आप 12 से 16 बार ब्रीथ कर रहे हो अगर एडल्ट हो और वॉल्यूम आपका 500 एम एल जा रहा है फेफड़ों के अंदर एक बार में, तो यस डियर उसे पर बोलेंगे नॉर्मल रिदम या फिर उसे कहेंगे यूपनिया। क्या कहेंगे डियर उसे? यूपनिया कहा जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पूछा हुआ question. Yes dear, normal rhythm को क्या कहते हैं अपन? यस, नॉर्मल रेस्पिरेटरी रिदम को क्या कहा जाएगा डियर? यूपनिया कहा जाएगा। और एबनॉर्मल अपन ने पढ़ लिया है। इसके अलावा देखिए बहुत सारे टर्मिनोलॉजी अपन पढ़ेंगे, तो ये चार टर्मिनोलॉजी तो यहाँ पे पढ़ा दी। इसके अलावा डियर एपनिया, यस और नो, सडन सीवियर डिस्निया, ये सब टर्मिनोलॉजी हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यस डियर, तो पहली टर्म है अपने पास में यूपनिया। तो यूपनिया का मतलब क्या होता है dear? Normal, normal respiration, respiration rhythm. और रिदम का मतलब क्या है dear? Rate, rate of respiration and depth of respiration, दोनों की दोनों क्या डियर नॉर्मल हो तो उस टर्म को अपन क्या कहेंगे? यूपनिया कहेंगे। दूसरा पॉइंट, डिस्निया का मतलब क्या हो जाएगा डियर? तो ऑलरेडी पढ़ा है, डिस का मतलब होता है डिफिकल्टी, एबनॉर्मल। यस डियर, तो डिस्निया का मतलब, डिस्निया का मतलब होता है dear difficulty, difficulty in breathing, breathing सांस लेने में कठिनाई आना ही क्या कहलाएगा डियर? डिस्निया कहलाएगा। और डिस्निया दो प्रकार का होता है डियर। डिस्निया कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। First one is inspiratory dyspnoea, inspiratory dyspnoea, and second one is dear expiratory, expiratory, expiratory dyspnoea. Yes dear, समझिएगा, इंस्पिरेटरी डिस्निया का मतलब को अपन लोग इनहेलेशनल डिस्निया भी बोलते हैं, यानी सांस लेते टाइम डिफिकल्टी होना। और एक्सपिरेटरी का मतलब होता है सांस छोड़ते टाइम डिफिकल्टी होना। और दिस इज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इंस्पिरेटरी डिस्निया का एग्जांपल, यस डियर, सांस लेते हुए डिस्निया होना किस बीमारी का लक्षण है? तो वो ऑलरेडी याद करिए, पढ़ा चुका हूं मैं, बता चुका हूं। तो वो लक्षण है डियर किसका? अस्थमा का, अस्थमा। जब मैंने मसल्स ऑफ रेस्पिरेशन पढ़ाई थी उस टाइम बताया था इंस्पिरेटरी डिस्निया हो जाए पर्सन को तो अस्थमा का पेशेंट एक्सेसरी मसल्स का यूज करता है, यस और नो। और एक्सपिरेटरी डिस्निया किसमें होता है dear? Yes, COPD, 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 sorry, COPD and yes dear bronchitis emphysema, emphysema. इनके अंदर कैसा डिस्निया होगा डियर? एक्सपिरेटरी डिस्निया पर्सन को होगा, मतलब सांस छोड़ते टाइम डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग, सांस छोड़ते टाइम पर्सन को कठिनाई होगी किसमें? सीओपीडी एंड एम्फाइसीमा के अंदर। और सांस लेते टाइम किसमें होगी डियर? अस्थमा। अस्थमा में क्या हो रहा है? ब्रोंकोस्पाज्म हो जाता है, कंस्ट्रिक्शन हो जाता है, जिससे पर्सन सांस नहीं ले पाता है, तो इंस्पिरेटरी डिस्निया होगा। एपनिया, ए का मतलब होता है डियर एब्सेंट, एब्सेंट, तो इस एपनिया का मतलब होता है डियर क्या होगा dear? No breathing, no breathing, no breathing और एब्सेंट, एब्सेंट ऑफ ब्रीथिंग, ब्रीथिंग ही ना कर पाए पर्सन, उसे अपन क्या कहेंगे डियर? एपनिया कहा जाएगा। एपनिया का मतलब एब्सेंस ऑफ, एपनिया मतलब प्निया मतलब ब्रीथिंग और ए मतलब एब्सेंस, ऐसे प्निया मतलब ब्रीथिंग, डिस मतलब डिफिकल्टी, तो डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग। यूपनिया, प्निया मतलब ब्रीथिंग और यू का मतलब होता है एड, एड, अ, मतलब एक्यूरेट, यानी सही, यानी रेट और डेप्थ दोनों ही सही हो तो उसे अपन क्या कहेंगे डियर? यूपनिया कहा जाएगा। ठीक है, ऐसे कुछ और टर्मिनोलॉजी जो कि हमने सीखी है अभी अभी, ये चार, टेकिनिया, ब्रेडिनिया, हाइपोपनिया और हाइपरपनिया, ये समझते हैं। यस डियर, तो टेकिनिया का मतलब क्या होता है? टेकिनिया का मतलब होता है इंक्रीज रेट ऑफ, यानी इंक्रीज रेस्पिरेशन रेट लिख दे, रेस्पिरेटरी रेट। नॉर्मल बताया अभी अभी मैंने, नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट एडल्ट में कितनी होती है? 12 से 16, और यस डियर न्यूबॉर्न में कितनी होती है? पूछा जाता है काफी बार ये क्वेश्चन आता है, 30 से 60, ठीक है, याद रखिएगा। ब्रेडिपनिया, ब्रेडिपनिया का मतलब होता है dear decrease respiratory, respiratory rate, respiratory rate decrease हो जाना। अगर मैं पूछूँ कितने से कम, तो देखिए न्यूबॉर्न है तो 30 से कम और एडल्ट है तो 12 से कम, उसे अपन क्या कहेंगे? ब्रेडिपनिया कहेंगे। हाइपरपनिया, हाइपरपनिया का मतलब, हाइपरपनिया का मतलब डेप्थ से रिलेटेड है, ये दोनों टर्म किससे रिलेटेड है डियर? डेप्थ से। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा डियर? हाइपरपनिया का मतलब क्या हो जाएगा? इंक्रीज डेप्थ ऑफ रेस्पिरेशन, यानी डीप ब्रीथिंग, डीप ब्रीथिंग। कोई पर्सन डीप ब्रीथिंग करने लग जाए उसे क्या कहेंगे डियर? हाइपरपनिया कहेंगे। और हाइपोपनिया, हाइपो का मतलब होता है कम, यस डियर, हाइपो का मतलब होता है कम, तो हाइपोपनिया का मतलब हो जाएगा dear decrease depth ऑफ रेस्पिरेशन, और, और इसे अपन कहेंगे dear shallow, shallow respiration, shallow respiration नहीं कहेंगे, सैलो ब्रीदिंग, सैलो ब्रीदिंग कहा जाएगा। सैलो का मतलब होता है शिथिली, मतलब ऊँची ऊँची, बस हल्की हल्की ब्रीथ लेना। सैलो का मतलब होता है हल्की हल्की ब्रीथ लेना, इट इज सैलो ब्रीथिंग। तो सैलो ब्रीथिंग कहलाएगा डियर हाइपोपनिया। ओके डियर, अब कुछ और टर्मिनोलॉजी हम लोग सीखेंगे, काफी सारी टर्म है। सडन डिस्निया क्या होता है, स्लीप एपनिया क्या होता है, है ना, तो इस तरीके की टर्मिनोलॉजी समझेंगे। ऑर्थोपनिया क्या होता है, ये सभी हम लोग आगे पढ़ते हैं डियर। देखिए नेक्स्ट आता है ऑर्थोपनिया। ऑर्थोपनिया क्या होता है, तो ऑर्थो का मतलब क्या होता है डियर, ऑर्थो का मतलब होता है अपराइट पोजीशन, ऑर्थो का मतलब होता है अपराइट पोजीशन, और पनिया का मतलब ब्रीथिंग। इसका मतलब yes, person, person can breathe, breathe only in upright position. केवल अपराइट पोजीशन में पर्सन ब्रीथ कर सकता है, लाइक सिटिंग पोजीशन में या तो, या फिर यस सिटिंग पोजीशन में, या फिर बात करूँ किसमें डियर, स्टैंडिंग पोजीशन में, उसे अपन क्या कहेंगे डियर, ऑर्थोपनिया कहा जाएगा। एग्जाम्पल ये किसमें होता है डियर, यस किस डिजीज में होता है, एग्जाम्पल किस डिजीज में ऑर्थोपनिया होता है, तो वो होता है डियर सीओपीडी। किसमें होता है डियर, सीओपीडी के अंदर देखा जाता है। सीओपीडी अपन पढ़-, आगे पढ़ेंगे, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, ठीक है। इसमें दो कंडीशन प्राइमरीली एक साथ होती है, which is bronchitis and emphysema. तो ये डिजीज काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, blue bloater, pink puffer sign, वो सब पढ़ेंगे अपन क्या होता है। चलिए, तो एग्जाम्पल है इसका, सीओपीडी में ऑर्थोपनिया की पोजीशन ऑफ ऑर्थोपनिया देखने को मिलता है, यानी सीओपीडी का patient can only breathe only in upright position, यानी सीओपीडी जिस पेशेंट को है वो केवल अपराइट पोजीशन में ब्रीथ कर पाएगा, जब वो लेटा रहेगा सुपाइन पोजीशन में वो ब्रीथ नहीं कर पाएगा डियर, याद रखिएगा, ठीक है, तो याद रखिएगा। या फिर इसको ऐसे बोल सकता हूँ, ऑर्थोपनिया का मतलब person is unable to breathe, unable to breathe except, except upright position, upright position के अलावा पर्सन ब्रीथ नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो सीओपीडी के पेशेंट को कौन सी पोजीशन देते हैं, कौन सी पोजीशन देते हैं, यस डियर, तो याद रखिएगा कौन सी पोजीशन देंगे इसको, ऑर्थोपनिक पोजीशन। ये क्वेश्चन काफी बार आता है डियर, सीओपीडी के पेशेंट को ऑर्थोपनिक पोजीशन या फिर सिटिंग पोजीशन, ये ऑर्थोपनिक ऑप्शन में नहीं मिले तो सिटिंग, ये भी ऑप्शन में नहीं मिले तो हाई फाउलर, हाई फाउलर पोजीशन देंगे। तो फाउलर होती है डियर 45 डिग्री पे, हाई फाउलर होती है अप टू 90 डिग्री, 75 से 90 के बीच में हाई फाउलर कहलाएगी, और 45 से कम 30 डिग्री का जो एंगल है बेड के साथ में वो सेमी फाउलर कहलाता है। अपन पढ़ चुके हैं नर्सिंग फाउंडेशन में। यस डियर, तो ऑर्थोपनिक पोजीशन किसमें देते हैं? सीओपीडी के पेशेंट को देते हैं। और ऑर्थोपनिया किसमें देखने को मिलता है? सीओपीडी। तो सीओपीडी के पेशेंट में ऑर्थोपनिया देखने को मिलता है। उसका मतलब होता है कि सीओपीडी का patient can only breathe in upright position, यानी जिस पर्सन को सीओपीडी हो जाएगा वो पर्सन केवल सांस कब ले पाएगा, सांस नॉर्मल सांस कब ले पाएगा? जब वो अपराइट पोजीशन में होगा। जैसे ही वो सोएगा उसको डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग होगा, डिस्निया उसको स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है डियर, याद रखिएगा। तो उस डिस्निया को बचाने के लिए सीओपीडी के पेशेंट को कौन सी पोजीशन बेस्ट रहती है सीओपीडी के पेशेंट के लिए? ऑर्थोपनिक पोजीशन जो है वहां पे अपन देते हैं डियर, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है dear sudden dyspnoea. Sudden dyspnoea, तो डिस्निया का मतलब डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग और सडन का मतलब अचानक से, अचानक से पर्सन को डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग होने लग जाए। And it is, yes dear, it is, it is characteristic, characteristic sign of, it is characteristic sign of, yes dear, कौन सी डिजीज का करेक्टरिस्टिक साइन है? तो ये साइन होता है dear pulmonary, pulmonary embolism, embolism, pulmonary embolism का करेक्टरिस्टिक साइन कौन होता है डियर? सडन सीवियर डिस्निया होता है, अचानक से सांस लेने में दिक्कत होना। सडन मतलब अचानक से, डिस्निया मतलब सांस लेने में परेशानी होना, कठिनाई होना। तो अगर ये अचानक से हो जाए तो वो किस डिजीज का साइन है डियर? पल्मोनरी एम्बोलिज्म का साइन है। देखिए पल्मोनरी एम्बोलिज्म क्या है? यस डियर, कोई ब्लड क्लोट या एयर का बबल कहां पे चला जाए डियर? पल्मोनरी सर्कुलेशन के अंदर चला जाए। ये डिजीज है, पढ़ेंगे अपन। तो यहाँ पे कोई भी, जैसे किसी पर्सन को मान लीजिए डीवीटी है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस है, और डीवीटी अपन पढ़ चुके हैं कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम में, यस नो, तो डीवीटी है, डीवीटी का यानी डीप वेन थ्रोम्बोसिस पैरों के अंदर, और वो क्लोट पैरों से निकल के इंफीरियर वेना केवा से कहाँ गया? हार्ट के राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम से कहाँ गया डियर? ट्राइकस्पिड वाल्व से कहाँ गया? राइट वेंट्रिकल में। और राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा कहाँ चला गया डियर? लंग्स में चला गया, और लंग्स में जाकर के वो फंस जाता है। उसी कंडीशन को अपन बोलते हैं पल्मोनरी एम्बोलिज्म। इसका एक करेक्टरिस्टिक साइन होता है डियर, सडन सीवियर डिस्निया, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट, स्लीप एपनिया क्या है? तो देखिए एपनिया का मतलब एब्सेंस ऑफ ब्रीथ, और ये क्या हो रहा है डियर? स्लीप, ड्यूरिंग स्लीप, सोते टाइम पे। तो कई लोग जो फैटी होते हैं, मोटे लोग होते हैं, या फिर जीभ जिनकी थोड़ी मोटी हो जाती है, सूजन आ जाता है, उन पर्सन में जीभ पीछे की तरफ चली जाती है और जाने की वजह से ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से पर्सन को लेस देन 10 सेकेंड क्या होता है डियर, सांस लेने में परेशानी, सॉरी अप्रोक्स 10 सेकेंड है उसे सांस लेने में परेशानी होती है, उसे अपन बोलते हैं स्लीप एपनिया। तो स्लीप एपनिया क्या है dear? Yes, difficulty, difficulty in breathing, sorry difficulty in breathing नहीं, absence of breathing, yes dear, absence of breathing, breathing, yes dear, up to, up to at least, at least 10 second, कम से कम 10 सेकेंड अगर एब्सेंस होता है तभी उसे स्लीप एपनिया कहेंगे डियर, 1-2 सेकंड के लिए नहीं। Absence of breathing up to, up to at least, at least का मतलब कम से कम 10 second, yes dear, is known as sleep apnoea. ये किसमें होता है डियर? ये होता है फैटी लोगों में, फैटी या ओबेज लोगों के अंदर दिखाई देता है। किसमें होगा डियर स्लीप एपनिया? किसमें देखने को मिलेगा? फैटी या ओबेज मोटे लोगों में अक्सर देखने को मिलता है। ठीक है डियर, याद रखिएगा ऑर्थोपनिया, सडन डिस्निया और स्लीप एपनिया अपन ने पढ़ा। अब देखिए, देखिए ये दो टर्म पढ़ी अपने, टेकिपनिया, ब्रेडिपनिया और हाइपरपनिया और हाइपोपनिया। टेकी और ब्रेडी में क्या हो रहा है? रेट बढ़ जा रही है या घट जा रही है? इसमें डेप्थ घट जा रही है या बढ़ जा रही है? अब मैं बोलूं एक साथ रेट और डेप्थ बढ़ जाए या एक साथ रेट और डेप्थ घट जाए तो उसे क्या कहेंगे? मैंने बोला कि एक साथ मान लो टेकिपनिया भी हो जाए और हाइपरपनिया भी हो जाए, मतलब रेट भी बढ़ जाए और डेप्थ भी बढ़ जाए एक साथ, तो उसे क्या कहेंगे? तो उसे अपन कहेंगे डियर हाइपरवेंटिलेशन। और रेट और डेप्थ एक साथ कम हो जाए तो उसे अपन कहेंगे डियर क्या? हाइपोवेंटिलेशन। तो दो टर्म अपन और सीखते हैं, which is hyperventilation and hypoventilation. तो हाइपरवेंटिलेशन का मतलब क्या होता है डियर? इसका मतलब होता है क्या, क्या होगा डियर इसमें? टेकिपनिया प्लस साथ में क्या हो जाए डियर? टेकिपनिया के साथ में क्या हो जाए डियर? यस, टेकिपनिया हो जाए और हाइपरपनिया एक साथ हो जाए। इसका मतलब टेकिपनिया का मतलब dear increase rate of respiration भी इंक्रीज हो जाए और इंक्रीज डेप्थ, डेप्थ भी इंक्रीज हो जाए। इसका मतलब हाइपरपनिया में क्या होगा? नॉर्मल ब्रीथ मान लीजिए ये नॉर्मल ब्रीथ है, ये क्या है डियर? नॉर्मल ब्रीथ है। तो इसमें क्या होगा डियर? तो ये गिवन ड्यूरेशन के अंदर इसने ब्रीथ ली 1 2 3 4 बार, और यहाँ पे ब्रीथ हो गई 1 2 3 4 5 6 बार, यानी और भी हो सकती है, 7 बार हो सकती है, ऐसा कुछ नहीं 6 बार ही होगा। तो रेट भी बढ़ गई और साथ में क्या बढ़ गया डियर? डेप्थ। देखिए यहाँ पे केवल डेप्थ इतनी थी, यहाँ पे डेप्थ कितनी होगी डियर? इतनी हो गई। तो रेट भी बढ़ जाए और डेप्थ भी बढ़ जाए, person yes dear laboured breathe करने लग जाए, उसे अपन क्या कहेंगे डियर? हाइपरपनिया कहेंगे। एंड देखिए हाइपरपनिया को अपन also called as, also called as other नाम से भी जानते हैं, laboured, laboured breathing, laboured breathing के नाम से भी जानते हैं। और यस डियर, और कुसमॉल्स कुस्मॉल्स रेस्पिरेशन के नाम से भी जानते हैं। यस डियर, हाइपरवेंटिलेशन को अपन लेबर्ड ब्रीथिंग के नाम से भी जानते हैं और कुस्मॉल्स रेस्पिरेशन के नाम से भी जानते हैं, जो कि किसके अंदर देखने को मिलता है डियर? एग्जाम्पल किस डिजीज में देखने को मिलता है? तो ये देखने को मिलता है डियर डायबिटिक, मोस्टली डायबिटिक। ये क्वेश्चन काफी बार आता है dear, diabetic keto acidosis. Diabetic ketoacidosis में मोस्ट कॉमनली कौन सा कौन सा एबनॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न देखने को मिलता है डियर? तो याद रखिएगा वो कौन सा होता है, हाइपर वेंटिलेशन। इसके साथ में यस डियर, यस, इसके साथ में मेटाबॉलिक एसिडोसिस, मेटाबॉलिक एसिडोसिस में भी कौन सा देखने को मिलता है डियर? कौन सा देखने को मिलेगा? हाइपरवेंटिलेशन यानी कुस्मॉल रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन पॉइंट आता है डियर, याद रखना। आगे कुस्मॉल रेस्पिरेशन और पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है डियर। अभी बस केवल टर्म समझ रहे हैं, अभी अपन इसी लेक्चर में कुस्मॉल रेस्पिरेशन को और पढ़ेंगे। दूसरा आता है अपने डियर हाइपोवेंटिलेशन। तो हाइपोवेंटिलेशन क्या है? तो जैसे मैंने बोला इसमें टेकीकार्डिया और हाइपरपनिया एक साथ होता है, तो इसमें एक साथ क्या होगा डियर? इसमें एक साथ क्या होगा? ब्रेडी, ब्रेडिपनिया, ब्रेडीपनिया प्लस क्या होगा डियर? हाइपोपनिया एक साथ हो जाएगा। ब्रेडीपनिया यानी decrease rate of respiration and साथ में क्या होगा डियर? हाइपोपनिया का मतलब या सेलो ब्रीथिंग, सेलो ब्रीथ यानी हल्की ब्रीथ होने लग जाए, यानी है ना, उसे सेलो ब्रीथ कहेंगे। तो उसे अपन क्या कहेंगे डियर? हाइपोवेंटिलेशन कहेंगे। तो दोनों कंडीशन एक साथ हो गई तो हाइपोवेंटिलेशन मतलब रेट भी कम और डेप्थ भी कम, ठीक है डियर। तो इसका जो पैटर्न है वो कैसा होगा? मान लीजिए ये नॉर्मल पैटर्न था, ये किसका था, ये किसका पैटर्न है? हाइपरपनिया का। तो हाइपोपनिया का पैटर्न कैसे होगा डियर? यस डियर, तो देखिए एक दो ढाई तीन, तीन ही ब्रीथ आई, जबकि नॉर्मल में देखो इतनी ब्रीथ आ रही थी, थोड़ा सा नॉर्मल था, यहाँ पे देखो पैटर्न बिल्कुल ही हल्का हो गया। तो this condition is known as hypoventilation. तो हाइपोवेंटिलेशन का मतलब क्या होगा dear? Bradypnoea, hypopnoea, decrease rate and shallow breathing. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी पढ़ा रहा हूं आप लोगों को, ठीक है। किसी भी बुक में आपको एक साथ ये सारी टर्म देखने को नहीं मिलेगी। चलिएगा आगे पढ़ते हैं। हाइपरपनिया का जो दूसरा नाम है वो क्या है? लेबर्ड ब्रीथिंग। लेबर्ड का मतलब होता है जैसे लेबर होता है, मेहनत करते हैं जो लोग, लेबर करते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, बहुत सारी मेहनत करते हैं, तो वो लंबी लंबी सांस लेते हैं, थक जाते हैं ना, उस वजह से तो लंबी लंबी ब्रीथ करते हैं, उनका जो है ब्रीथिंग पैटर्न भी फास्ट होता है, इस वजह से इसे लेबर्ड ब्रीथिंग कहा जाता है। मतलब रेट भी बढ़ गई और डेप्थ भी बढ़ गई, यस और नो। इसको ही अपन कुस्मॉल रेस्पिरेशन भी बोलते हैं, और Kussmaul respiration most commonly diabetic ketoacidosis और मेटाबॉलिक एसिडोसिस का कैरेक्टरिस्टिक्स रेस्पिरेटरी साइन होता है। ये क्वेश्चन काफी बार आता है, बाकी अपन कुस्मॉल को आगे और डिस्कस करेंगे। चलिएगा आगे पढ़ते हैं।
यस डियर, अब हम लोग बात करेंगे, अभी तक अपन ने पढ़ा एबनॉर्मल पैटर्न है ना, एबनॉर्मल ब्रीथिंग पढ़ा, अब अपन पढ़ेंगे एबनॉर्मल वेंटिलेशन या फिर ब्रीथिंग पैटर्न। ठीक है, तो एबनॉर्मल वेंटिलेशन या ब्रीथिंग पैटर्न क्या होता है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे एबनॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न, तीन ब्रीथिंग पैटर्न एबनॉर्मल अपन लोग पढ़ते हैं, जो कि क्या होते हैं dear, Cheyne Stokes respiration, Biot's respiration and तीसरा होता है डियर, यस तीसरा होता है अपने पास में, अ, काइनी स्टोक हो गया, बियोट और कुसमॉल रेस्पिरेशन। तो ये तीनों पढ़ेंगे। तो एबनॉर्मल वेंटिलेशन जो है यस डियर तीन टाइप का मेनली अपन पढ़ेंगे, which are yes dear Cheyne Stokes, Cheyne Stokes respiration, दूसरा पढ़ेंगे डियर कौन सा, बियोट्स, बियोट्स रेस्पिरेशन या ब्रीदिंग, ब्रीदिंग या रेस्पिरेशन, बियोट्स रेस्पिरेशन, और तीसरा डियर कुसमॉल्स, कुसमॉल्स रेस्पिरेशन। तो तीन अपन एबनॉर्मल वेंटिलेशन पढ़ने वाले हैं। ठीक है डियर, तो बियोट्स रेस्पिरेशन को कुछ और नाम से भी जाना जाता है। यस डियर, तो इसको अपन बोलते हैं एटैक्सिक, एटैक्सिक, एटैक्सिक ब्रीदिंग या रेस्पिरेशन। यस डियर, और क्लस्टर ब्रीदिंग के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखिएगा, कभी-कभी क्लस्टर भी नाम दे देते हैं, कभी-कभी एग्जाम में एटैक्सिक भी नाम दे देते हैं, तो आपको भूलना नहीं है, इसको याद रखिएगा A B C, A B C. तो A for ataxic, B for Biot, C for क्लस्टिक, क्लस्टर। तो इसी के नाम है dear, A ataxic, Biot and cluster breathing एक ही चीज का नाम है। अब होता क्या है वो पढ़ेंगे। दूसरा हो गया डियर काइनी स्टोक्स, और तीसरा हो गया अपने पास क्या डियर, कुसमॉल रेस्पिरेशन। तो कुसमॉल रेस्पिरेशन मेनली किसमें देखने को मिलता है डियर, मेनली देखने को मिलता है डायबिटिक, डायबिटिक कीटो एसिडोसिस में देखने को मिलता है। क्वेश्चन काफी बार आता है। अब वन बाय वन अपन एक एक को पढ़ लेते हैं। ठीक है डियर, तो सबसे पहले पढ़ते हैं अपन काइनी स्टोक रेस्पिरेशन क्या होता है। ये सभी एबनॉर्मल रेस्पिरेशन है, जैसा कि अपन ने पढ़ा एबनॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न है। क्या है dear, abnormal breathing pattern. Pattern का मतलब होता है एक तरीका। अभी तक अपन ने पढ़ा या तो सांस कम हो रही थी या ज्यादा हो रही थी, यस और नो। अब अपन पढ़ेंगे एक पैटर्न जिसमें दो चीजें एक साथ मिल जाती है। ठीक है डियर, एपनिया भी मिल गया और इरेगुलर ब्रीथ भी हो गई, यानी ये चीजें जो है अभी पढ़ते हैं। काइनी स्टोक क्या होता है तो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे डियर काइनी स्टोक्स रेस्पिरेशन या ब्रीदिंग। कहीं कहीं ब्रीदिंग लिखा मिलेगा, कहीं कहीं रेस्पिरेशन, एक ही बात समझिएगा। ठीक है dear, Cheyne Stokes breathing pattern क्या होता है तो उसको समझ, एक्चुअल वर्ड तो सही वर्ड तो ब्रीथिंग होता है मेरी नजर में, ठीक है, बट रेस्पिरेशन भी दे देते हैं, एक ही बात है। रेस्पिरेशन दो तरीके का होता है, एक्सटर्नल इंटरनल। एक्सटर्नल को है हम लोग ब्रीथिंग बोलते हैं, ठीक है, तो एक ही बात है, चलेगा, लेकिन मोर एक्यूरेट वर्ड है यहाँ पे ब्रीथिंग। ठीक है, तो काइनी स्ट्रोक ब्रीथिंग या रेस्पिरेशन क्या होता है तो देखिएगा, मैं बोलूं कि अगर एक पर्सन का नॉर्मल रेस्पिरेशन इस तरीके से है, ये क्या है डियर, नॉर्मल रेस्पिरेशन है, तो काइनी स्ट्रोक में क्या हो जाएगा डियर, काइनी स्ट्रोक में क्या हो जाएगा, यस, एबनॉर्मल ब्रीथिंग होगी, फिर एपनिया होगा, फिर एबनॉर्मल ब्रीथिंग होगी, फिर एपनिया होगा, फिर एबनॉर्मल ब्रीथिंग होगी। इस तरीके का पैटर्न देखने को मिलेगा। यानी इसमें क्या होगा डियर, इसमें ये क्या हो रहा है, abnormal, abnormal, yes, abnormal rhythm, abnormal rhythm, और बाद में क्या हो रहा है डियर, यहाँ पे क्या हो रहा है, एपनिया, एपनिया हो जाता है। एपनिया का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ ब्रीथ। फिर से ब्रीथ आएगी, फिर से पहले सेलो, फिर डीप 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 और डीप, फिर वापस सेलो सेलो, फिर एपनिया, फिर सेलो ब्रीथिंग, फिर डीप ब्रीथिंग, फिर एपनिया। तो इस तरीके के पैटर्न को अपन बोलते हैं डियर काइनी स्टोक रेस्पिरेशन कहा जाता है। और इसमें जो एपनिया है याद रखिएगा डियर, चूंकि ये, ये वाला पार्ट एबनॉर्मल है तो ये पार्ट फिक्स रहेगा, 20 सेकंड का एपनिया होगा लगभग, ऐसा नहीं कि सब में 20 होगा, लगभग जो है 20 सेकंड का एपनिया इसमें देखने को मिलेगा। यानी काइनी स्टोक रेस्पिरेशन है वो क्या होगा dear, yes it is, it is abnormal, abnormal breathing pattern, pattern followed by, followed by, yes dear, apnea at least 20 second, 20 second का एपनिया उसके बाद में होगा। एबनॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न फिर एपनिया, एबनॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न फिर एपनिया। तो ये 20 सेकंड के लिए, लगभग 20 सेकंड के लिए जो है ये एपनिया होगा। पर्सन की सांस रुक जाएगी 20 सेकंड, फिर सांस आएगी, फिर पर्सन ब्रीथ करेगा इस तरीके का, फिर सांस रुक जाएगी, फिर ब्रीथ करेगा। ऐसा पैटर्न जो है ये क्या कहलाएगा डियर, काइनी स्टोक रेस्पिरेशन कहलाएगा डियर, याद रखिएगा। और ये इसके कारण क्या है, कब कब होता है, causes, what are the causes of Cheyne Stokes respiration. तो इसके कारण, फर्स्ट कारण डियर याद रखिएगा, yes, abnormal, abnormal PaCO2 and PaO2। Yes dear, normal PaCO2 कितना होता है, नॉर्मल PaCO2 कितना होता है डियर, तो abnormal PaCO2 and abnormal PaO2। तो नॉर्मल PaO2 कितना होता है डियर, 80 से 100, और नॉर्मल PaCO2 होता है 35 से 45 mm of Hg, mm of Hg, याद रखिएगा। तो एबनॉर्मल PaCO2 and PaO2 हो जाए उस कंडीशन में क्या देखने को मिलेगा, काइनी स्टोक रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। दूसरा कारण dear, yes, damage, damage of respiratory centre. Respiratory centre अपन पढ़ चुके हैं डियर, मेडुला के अंदर पाए जाते हैं, पोन्स के अंदर पाए जाते हैं। तो रेस्पिरेटरी सेंटर अगर एबनॉर्मल हो जाए तो उस कंडीशन में भी काइनी स्टोक रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये वाला पॉइंट याद रखिएगा, एबनॉर्मल PaCO2 and PaO2 की वजह से कौन सा एबनॉर्मल पैटर्न देखने को मिलता है? तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा, वो क्या होगा डियर? काइनी स्टॉक रेस्पिरेशन, याद रहेगा। चलिए, तो काइनी स्टॉक की पहचान क्या है डियर? एबनॉर्मल then fix 20 second का एबनॉर्मल, फिर 20 सेकंड का एपनिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा डियर? एपनिया हो जाएगा। इस पैटर्न को अपन बोलते हैं Cheyne Stokes respiration. Okay, second है डियर बियोट्स। यस डियर, सेकंड क्या है? बियोट्स। तो बियोट्स के अदर नाम एटेक्सिक या फिर क्लस्टर ब्रीथिंग भी कहते हैं। तो चलिए देखते हैं। ओके डियर, तो बियोट रेस्पिरेशन या breathing is also known as cluster breathing और एटेक्सिक ब्रीथिंग। जैसा कि मैंने बताया, क्या याद रखना है? एबीसी याद रखो। तो ataxic, Biot and cluster is the same breathing pattern. तो इसमें क्या होता है डियर? इसमें क्या होता है? यस, चार से पांच डीप ब्रीथिंग, फिर एपनिया, फिर चार से पांच डीप ब्रीथिंग, फिर एपनिया। इस तरीके का पैटर्न देखने को मिलेगा। तो इसका जो पैटर्न है वो क्या होगा dear? Yes, deep breathing, deep breath. तो डीप ब्रीथ को क्या बोलेंगे अपन? हाइपरपनिया। डीप ब्रीथ को क्या बोलते हैं डियर? हाइपरपनिया बोलेंगे। और साथ में क्या हुआ फिर यहां पे क्या हो गया डियर? एपनिया, एपनिया। और एपनिया कितनी देर के लिए? एपनिया मतलब एब्सेंस ऑफ ब्रीथ। तो 10 सेकंड से लेके 1 मिनट तक एपनिया कितनी देर होगा डियर? 10 सेकंड से लेकर के 1 मिनट तक का जो एपनिया देखने को मिलता है। तो क्लस्टर या बियोट्स के अंदर क्या होगा? डेफिनेशन क्या है dear? Abnormal, abnormal breathing pattern, breathing pattern that involve 3 to 4 deep breath, 3 to 4 deep breath followed by, followed by, yes dear, followed by apnea 10 second to 1 minute. 10 second से 1 मिनट तक का एपनिया वहां पे हो सकता है। जबकि वहां पे क्या था डियर? काइनी में क्या था? लगभग 20 सेकंड का एपनिया होता था, जबकि यहां पे क्या है? 10 सेकंड से 1 मिनट। अब कभी उल्टा सीधा नहीं कर दो कि इसमें, अ, उल-, यहाँ पे 20 सेकंड याद रख लो, वहां पे 10 मिनट से 10 सेकंड से 1 मिनट याद रख लो। उसके लिए तरीका बता देता हूं। तरीका क्या है, देखिए इसमें ये चीज एबनॉर्मल है तो ये चीज फिक्स है, ये चीज क्या है? फिक्स। ये चीज फिक्स नहीं थी, छोटी से बड़ी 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 फिर छोटी, तो ये चीज फिक्स नहीं है, फिर दूसरा पॉइंट फिक्स होता है, ठीक है, 20 सेकंड का। जबकि बियोट्स में क्या है डियर, ये पॉइंट फिक्स है, ये पॉइंट फिक्स है कि डीप ब्रीथिंग, ऐसा एबनॉर्मल पैटर्न तो नहीं है, लेकिन ये वाला पॉइंट है वो फिक्स नहीं है, ये एपनिया फिक्स नहीं है। एपनिया 10 सेकंड से 1 मिनट के बीच में कितना भी हो सकता है, किसी पेशेंट में 15 सेकंड, किसी बार 10 सेकंड, किसी बार आधा मिनट, किसी बार 1 मिनट, किसी बार 40 सेकंड, किसी बार 39 सेकंड, ऐसे चलता रहता है। तो यहाँ पे लगातार क्या होगा, deep breathing followed by apnoea, deep breathing followed by apnoea. Okay dear, what are the causes?
क्या क्या कारण होते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो याद रखिएगा damage, damage to pons and medulla, medulla oblongata, oblongata, medulla oblongata और पॉन्स अगर डैमेज हो जाए, यस डियर, किसकी वजह से? Yes, due to, due to stroke या कोई इन्फेक्शन वगैरह से, या कि कोई ट्रॉमा इंजरी हो जाए, तो उस कंडीशन में पोन्स या मेडुला ऑब्लोंगेटा डैमेज हो जाएगा तो पर्सन में क्या होगा? बियोट रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। Very important. इसके अलावा दूसरा कारण, फर्स्ट कारण ये हो गया, सेकेंड कॉज की बात करें, इंक्रीज आईसीपी, आईसीपी बढ़ जाए, लाइक मेनिंजाइटिस वगैरह हो जाए, हेड इंजरी हो जाए, उस कंडीशन में भी बियोट रेस्पिरेशन देखने को मिल सकता है। और तीसरा और इंपॉर्टेंट कारण डियर, ओपियोइड टॉक्सिसिटी हो जाए, opioid toxicity like morphine sulphate वगैरह है, ट्रामाडोल वगैरह है, उनकी टॉक्सिसिटी हो जाए। और ओपियोइड की फार्माकोलॉजी अपन पढ़ चुके हैं कहाँ पे, न्यूरोलॉजी के अंदर, इजंट it. तो ओपियोइड की टॉक्सिसिटी हो जाए और इसका एंटीडोट क्या है dear? Yes, antidote is naloxone, naloxone. Yes dear, याद रखिए, काफी बार पूछा जाता है। और ओपियोइड टॉक्सिसिटी का एक और कॉम्प्लिकेशन होता है पिन पॉइंट प्यूपिल, आपको याद ही अच्छे से, पिन पॉइंट प्यूपिल। इसके अलावा डियर बियोट रेस्पिरेशन भी इसका कैरेक्टरिस्टिक साइन हो सकता है। तो बियोट के कितने कारण? पॉन्स डैमेज, इंक्रीज आईसीपी या फिर ओपियोइड टॉक्सिसिटी, याद रखिएगा। जबकि सॉरी, जो इससे पहले अपन ने पढ़ा है काइनी स्ट्रोक के कितने कारण थे? मेन कारण क्या था? एसपीओ2 और एसपीसीओ2 एबनॉर्मल होना, जबकि सेकेंडरी कारण था डैमेज ऑफ रेस्पिरेटरी सेंटर, जो कि कहां पाए जाते थे? पॉन्स एंड मेडुला ऑब्लोंगेटा। देखो दोनों में थोड़ा सा चेंज है, यहाँ पे रेस्पिरेटरी सेंटर डैमेज होंगे पॉन्स एंड मेडुला ऑब्लोंगेटा के तो ही हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे क्या होगा dear, pons and medulla oblongata पूरा डैमेज होगा तब जाकर के बियोट्स रेस्पिरेशन होगा। तो इसके कारण है pons and medulla oblongata damage, increase ICP और ओपियोइड की टॉक्सिसिटी होने की वजह से। और ओपियोइड्स अपन पढ़ चुके हैं, है ना, तो ये क्या कहलाती है डियर? नारकोटिक एनाल्जेसिक भी कहलाती है ओपियोइड्स, ठीक है, लाइक मॉर्फिन सल्फेट हो गया, कोडीन हो गया, ट्रामाडोल हो गया, फेंटेनिल हो गया, ये सब पढ़ चुके हैं ना अपन, ठीक है। तो इनकी टॉक्सिसिटी हो जाए और इसका एंटीडोट क्या है? नेलोक्सोन इज द एंटीडोट, ठीक है। This is known as Biot respiration. तीसरा एबनॉर्मल पैटर्न था dear Kussmaul respiration. Yes dear, Kussmaul respiration. तो कुसमोल रेस्पिरेशन को अपन क्या बोलते हैं डियर? ऑल्सो कॉल्ड एज, किस नाम से जानेंगे इसे? हाइपर, हाइपर वेंटिलेशन के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं डियर? हाइपर वेंटिलेशन के नाम से कुसमोल रेस्पिरेशन को अपन जानते हैं। और, और laboured breathing, laboured breathing pattern देखने को मिलेगा। तो कुसमोल रेस्पिरेशन में एक साथ क्या हो जाता है डियर? एक साथ क्या होगा? <coughs> सॉरी, टेकिपनिया विथ टेकिपनिया के साथ में क्या हो जाएगा डियर, हाइपरपनिया। इसका मतलब increase rate of respiration, rate of respiration plus क्या होगा डियर, इंक्रीज डेप्थ यानी deep breathing, depth of respiration, deep breathing एक साथ देखने को मिल जाए, उसे अपन क्या कहेंगे डियर, कुसमॉल रेस्पिरेशन कहा जाएगा। जैसा कि आप देखिए इस डायग्राम में देख सकते हो, ओके, इस डायग्राम में आप देख सकते हो, अगर ये क्लियर आपको दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा ये, अ, इमेज जो है स्लो हो गया यहाँ पे, एक्चुअल में जैसा था वैसा प्ले नहीं हो रहा है, बट फिर भी आपको दिख रहा है यहाँ पे पर्सन लेबर्ड ब्रीथिंग जो है, यहाँ पे ये बच्चा लेबर्ड ब्रीथिंग कर रहा है, it is example of Kussmaul respiration. तो डीप ब्रीथ भी करेगा और फास्ट भी करेगा, जल्दी जल्दी सांस लेगा, ठीक है डियर, याद रखिएगा। और यस डियर, कुसमॉल रेस्पिरेशन किसमें देखने को मिलता है? Yes dear, it seen in it cause लिख सकता हूं मैं यहाँ पे, कॉजेज, कॉजेज क्या क्या है, तो कॉजेज मेनली बताया मैंने, डायबिटिक, डायबिटिक कीटो एसिडोसिस यानी कीटोन बॉडीज बन जाए, क्या बन जाए डियर, कीटोन्स का फॉर्मेशन हो जाए। इसके अलावा डियर मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक एसिडोसिस में भी देखने को मिलेगा। यस डियर, अब देखिए कुसमोल का नाम में ही इसके कारण छिपे हैं, ठीक है dear. K for ketoacidosis, U for uraemia, body के अंदर यूरिन बढ़ जाए, यूरिया बढ़ जाए, B U N, S for dear salicylate, S for sepsis, sepsis यानी ब्लड का इन्फेक्शन, एम फॉर मिथेनॉल की टॉक्सिसिटी हो जाए, ए फॉर एल्डिहाइड की टॉक्सिसिटी, यू फॉर यूरेमिया हो जाए, यूरिक एसिड ब्लड में बढ़ जाए, और एल फॉर हो जाए डियर लैक्टिक एसिडोसिस, बॉडी के अंदर लैक्टिक एसिड का अमाउंट बढ़ जाए, ठीक है। तो ये सभी कारण मैंने बोले हैं, आपको डरना नहीं है, मैं अभी लिखवा देता हूं, ठीक है, ऑलरेडी मैं टाइप करके लाया हूं, समझिएगा। तो ये सभी कुसमोल की फुल फॉर्म है। तो मैंने जैसा कि बोला के फॉर कीटोन बॉडीज बढ़ जाए, तो कीटोन बॉडीज कब कब बढ़ जाती है डियर? कीटोन बॉडीज बढ़ जाती है like diabetic, diabetic ketoacidosis, ketoacidosis में बढ़ जाती है। अगर कोई पर्सन स्टारवेशन, स्टारवेशन का मतलब लंबे समय तक भूखा रहता है तो भी कीटोन बॉडीज का फॉर्मेशन होने लग जाता है। इसके अलावा डियर एक डिजीज, यस आप ओबीजी में पढ़ेंगे, which is hyperemesis, hyperemesis gravidarum, gravidarum, इस कंडीशन में भी कीटोन बॉडीज बढ़ जाती है डियर, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाइपर एमेसिस ग्रेविडेरम, हाइपर का मतलब ज्यादा, एमेसिस का मतलब उल्टी, और ग्रेविडेरम का मतलब प्रेगनेंसी। तो जनरली प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बहुत ज्यादा वोमिटिंग होती है फीमेल्स को। नॉर्मली तो सीवियर वोमिटिंग से क्या होता है, मेटाबॉलिक एल्केलोसिस होता है, जैसा कि मैंने एबीजी एनालिसिस सॉरी अपन पढ़ चुके हैं ऑलरेडी नर्सिंग फाउंडेशन के अंदर एसिड बेस इंबैलेंस। तो मेटाबॉलिक एल्केलोसिस होता है वोमिटिंग के केस में, क्योंकि एसिड लॉस हो रहा है बॉडी का। लेकिन हाइपरएमेसिस ग्रेविडेरम के केस में फीमेल कुछ खा नहीं पा रही है, खाएगी नहीं तो बॉडी में एनर्जी कहाँ से आएगी, कीटोन बनने लग जाएंगे बॉडी में, तो कीटो एसिडोसिस बनने लग जाता है हाइपरएमेसिस ग्रेविडेरम। तो इस कंडीशन में भी क्या होगा डियर, मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगा। यस डियर, यूरेमिया का मतलब होता है डियर यूरिक एसिड बढ़ जाए, इंक्रीज सॉरी यूरिया, यूरिया यानी B U N, B U N, B U N का लेवल इंक्रीज हो जाए। और नॉर्मल बी यू एन कितना होता है डियर, नॉर्मल बी यू एन होता है आठ से पच्चीस एम जी पर डेसी लीटर होता है। ठीक है डियर, ये लेवल बढ़ जाए। सेप्सिस का मतलब इन्फ्लामेशन हो जाए, सॉरी इन्फेक्शन हो जाए ब्लड का। सैलिसाइलेट एक तरीके का टॉक्सिक है विच इज एसिड। ठीक है, मेथनॉल एक तरीके का अल्कोहल है जिसमें एक कार्बन होता है, अल्कोहल में दो कार्बन होते हैं, तो मेथनॉल की टॉक्सिसिटी हो जाए तो भी ऐसा हो सकता है। मेथनॉल टॉक्सिसिटी का एंटीडोट क्या है डियर, मेथनॉल टॉक्सिसिटी का एंटीडोट एथेनॉल होता है। ठीक है, एल्डिहाइड एक तरीके का एल्डिहाइड सीएचओ ग्रुप पाया जाता है, अगर आप केमिस्ट्री पढ़े हुए हो समझ जाएंगे। यूरिक एसिड, यूरिक एसिड बढ़ जाए बॉडी के अंदर तो यूरिक एसिड नाम में एसिड है तो एसिडोसिस होगा। जब भी एसिडोसिस होगा अपने क्या हो जाएगा, कुसमॉल रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। तो uric acid yes dear normal level कितना होता है, नॉर्मल यूरिक एसिड लेवल कितना होता है डियर, साढ़े तीन से सात एम जी पर decilitre is the normal uric acid. और यूरिक एसिड किससे बढ़ जाता है डियर, गाउट आर्थराइटिस ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं मैं, याद रखिए। तो गाउट आर्थराइटिस में क्या होता है, यूरिक एसिड का लेवल बढ़ जाता है। और क्यों बढ़ जाता है, प्यूरिन रिच डाइट से। क्यों हो जाता है dear, due to, due to purine, purine rich diet, purine rich diet consume करने से। प्यूरिन्स जो होते हैं एक तरीके के प्रोटीन्स ही होते हैं जो कि non vegetarian, non veg substances, alcohol ज़्यादा कंज्यूम करने से होता है, लेग्यूम्स यानी दालें ज़्यादा खाने से होता है, आ, इसके अलावा नॉन वेज सब्सटेंसेस है उनको खाने से होता है, पीज से हो जाता है, नट्स से हो जाता है। ठीक है डियर, इन सभी चीज़ों से, ब्रोकलीज वगैरह उन सभी में क्या पाया जाता है, प्यूरिन पाया जाता है। और प्यूरिन मेटाबोलाइज होकर यूरिक एसिड बना देता है। प्यूरिन एक्चुअली सोडियम के साथ जुड़ के मोनोसोडियम यूरेट के क्रिस्टल बनाता है। क्या बनाता है, मोनोसोडियम यूरेट के क्रिस्टल, जो कि जॉइंट्स में जमा हो जाते हैं। और जॉइंट में जमा हो जाते हैं तो जॉइंट में पेन होगा, इन्फ्लामेशन होगा, जिसे हम लोग गाउट आर्थराइटिस बोलते हैं। तो यूरिक एसिड का लेवल किस में बढ़ जाता है, गाउट आर्थराइटिस में बढ़ जाता है। यस, और वहां पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रखा है, गाउट आर्थराइटिस का पहला सिम्टम पैर के अंगूठे के पास में एक जम जाता है इस तरीके से। मैं बोलूं अगर ये पैर का अंगूठा है, ये चार उंगलियां, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक टोफस बन जाता है। यस डियर, तो इस जगह से पैर के अंगूठे के पास में यहाँ पे डिपोजिशन हो जाता है। इसे अपन टॉफी या टोफस फॉर्मेशन बोलते हैं। टॉफी या टोफस, टॉफी या टोफस फॉर्मेशन कहा जाता है, जो कि किसमें देखने को मिलता है? गाउट आर्थराइटिस में देखने को मिलता है। गाउट, गाउट आर्थराइटिस में देखने को मिलेगा। तो गाउट आर्थराइटिस में यूरिक एसिड का लेवल इंक्रीज हो जाता है और यूरिक एसिड इंक्रीज हो जाए, yes dear, increase uric acid, increase uric acid को अपन क्या बोलेंगे? इंक्रीज यूरिक एसिड को हाइपर यूरिसीमिया कहेंगे। इसकी drug of choice, drug of choice is allopurinol. Drug of choice क्या है डियर इसकी? Allopurinol is the drug of choice of, yes dear, uric acid या हाइपर यूरिसीमिया की ड्रग ऑफ चॉइस होती है एलोप्यूरिनोल। ऑन्कोलॉजी पढ़ चुके हैं, वहां पर भी ये चीज मैंने आपको पढ़ा दी है। ये सुनो, दो दो तीन दिन बाद चीज अपन पढ़ लेते हैं। लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड का अमाउंट ज्यादा हो जाए, लैक्टिक एसिडोसिस, तो अगेन यहाँ पे क्या होगा देख डियर, कुसमॉल रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। ओके, तो कुसमॉल रेस्पिरेशन क्या है डियर? हाइपरवेंटिलेशन या लेबर्ड ब्रीथिंग कहलाती है, जिसमें टेकिपनिया यानी रेस्पिरेटरी रेट भी बढ़ जाती है और हाइपो हाइपरपनिया यानी depth of respiration, deep breathing होने लग जाती है। तो ये लेबर्ड ब्रीथिंग भी कहलाती है, कुसमॉल रेस्पिरेशन या हाइपरवेंटिलेशन भी कहलाएगा। कारण मेनली डायबिटिक कीटोएसिडोसिस और मेथनॉल सॉरी मेटाबॉलिक एसिडोसिस में ऐसा देखने को मिलेगा। और इसके अदर जो कोजेज है उसके नाम में ही है, K for dear ketone bodies, U for uraemia, S for sepsis, S for salicylate toxicity, M for methanol toxicity, A for aldehyde और you for uric acid और एल फॉर लैक्टिक एसिडोसिस। ठीक है, तो नाम में ही इसके कारण भी छुपे हुए हैं, याद रखिएगा। चलिए जी, तो अपन पढ़ रहे थे एबनॉर्मल वेंटिलेशन या ब्रीथिंग पैटर्न। तो ब्रीथिंग पैटर्न एबनॉर्मल काइनिस्टोक, बियोट्स और कुसमॉल रेस्पिरेशन, तीन टाइप के एबनॉर्मल ब्रीथिंग होती है। यहां से बहुत बार क्वेश्चन जो है आता है डियर, याद रखिएगा। अब डियर एक टर्म और है which is known as periodic breathing, वो भी समझ लेते हैं वो क्या होता है। देखिएगा पीरियोडिक ब्रीथिंग क्या है। तो पीरियोडिक ब्रीथिंग, पहली बात तो ये कोई एबनॉर्मल ब्रीथिंग नहीं है, ठीक है। तो यस याद रखिएगा, it is, it is normal, normal breathing pattern, breathing pattern of newborn. Newborn का नॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न है जिसे अपन बोलते हैं पीरियोडिक ब्रीथिंग। पीरियोडिक का मतलब एक के बाद एक, एक के बाद एक, यानी इसमें एपनिया होगा। तो इसमें क्या होगा डियर, इसमें क्या होगा, fast, fast respiration, fast respiration with apnoea less than, apnoea less than, less than ten second, दस सेकेंड से भी कम का एपनिया यहाँ पे देखने को मिलेगा। It is known as periodic breathing. तो इसमें क्या होगा, बच्चा जो है रेस्पिरेशन, फास्ट रेस्पिरेशन लेगा, फिर एपनिया, फिर फास्ट रेस्पिरेशन लेगा, फिर एपनिया, फिर फास्ट रेस्पिरेशन लेगा, फिर एपनिया, इस तरीके से होगा। तो ये जो एपनिया है, यस डियर, ये जो एपनिया है वो लेस देन टेन सेकेंड होगा, दस सेकेंड से कम होगा। दस सेकेंड से ज्यादा हो जाएगा तो वो बियोट्स कहलाएगा। यस और नो, वो कंडीशन क्या कहलाएगी? बियोट्स कंडीशन कहलाएगी, क्योंकि बियोट में भी तो ऐसा था, डीप ब्रीथिंग हो रही थी फिर एपनिया आ रहा था, बट वो दस सेकंड से कम। तो ये जो पैटर्न है वो पीरियोडिक ब्रीथिंग कहलाती है। नॉर्मली बच्चों में अक्सर ये देखने को मिलता है। अपन इसको साधारण भाषा में, मारवाड़ी भाषा में क्या कहते हैं, सांस भूलना, ठीक है। कई बार जो छोटे बच्चे होते हैं वो हल्का सांस भूलते हैं फिर सांस आ जाता है, तो ये नॉर्मल होता है पीरियोडिक ब्रीथिंग। ओके डियर, याद रखिएगा। तो periodic breathing is normal breathing pattern of newborn. Okay, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग मैककोनेल साइन। तो मैककोनेल साइन क्या होता है, इसको अपन थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो मैककोनेल साइन क्या है, तो मैककोनेल साइन में, यस डियर प्ले नहीं हो रहा है ये, ओके। तो मैककोनेल साइन क्या है डियर, अपना जो वेंट्रिकल्स जो होते हैं उनका एनलार्जमेंट हो जाता है। लाइक ये देखने को मिलता है अपने को, मैककोनेल साइन देखने को मिलता है पल्मोनरी एम्बोलिज्म वगैरह के अंदर। किसमें देखने को मिलता है डियर, पल्मोनरी एम्बोलिज्म के केस में देखने को मिलता है। इसमें क्या हो जाता है डियर, राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो जाती है। राइट वेंट्रिकल जो है, देखिएगा हार्ट, यस डियर, तो राइट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी हो जाती है, जिसकी वजह से ये इधर की तरफ में क्या होता है, कंप्रेस कर देता है हार्ट को इधर की तरफ में। तो अब ये प्ले नहीं हो रहा है, ओके। तो इस केस में क्या हो जाता है, लेफ्ट सॉरी राइट वेंट्रिकल जो है उसकी हाइपरट्रोफी होने की वजह से एक यहाँ पे इकोकार्डियोग्राफी, इकोकार्डियोग्राफी के अंदर एक साइन देखने को मिलता है which is known as McConnell sign. तो एक छोटा सा साइन है which is known as yes McConnell sign, किसमें देखने को मिलता है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म में राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी देखने को मिलती है। तो छोटा सा पॉइंट है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। Okay dear, very important point, abnormal shape of the chest. Chest का एबनॉर्मल शेप, चूंकि आज अपन पढ़ रहे हैं असेसमेंट, पल्मोनरी असेसमेंट, तो असेसमेंट में चेस्ट के शेप का भी इंपॉर्टेंट रोल है डियर। तो तीन तरीके का एबनॉर्मल चेस्ट का शेप जो है देखने को मिलता है अलग-अलग कंडीशन के अंदर। तो एबनॉर्मल शेप, तीन तरीके का एबनॉर्मल शेप अपन पढ़ेंगे, which is yes dear, yes first होगा dear barrel, barrel shape chest, second होगा dear funnel, funnel shape chest, और तीसरा होगा dear yes dear pigeon, pigeon shape chest. Pigeon मतलब कबूतर, हिंदी में पिजन का मतलब होता है डियर कबूतर।
ठीक है डियर। तो barrel shape chest, funnel shape chest और पिजन शेप चेस्ट। तो बैरल चेस्ट क्या है डियर? तो बैरल चेस्ट क्या है? यस डियर, इसमें क्या होता है वो आगे देखेंगे, बट बैरल शेप चेस्ट जो है वो सीओपीडी के पेशेंट में देखने को मिलता है। किसमें देखने को मिलता है डियर? सीओपीडी के पेशेंट का करेक्टरिस्टिक साइन होता है बैरल शेप चेस्ट। देखिए नॉर्मली अपना जो एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर है चेस्ट का, यस डियर, तो अगर चेस्ट को सामने से देखें अपन तो इस तरीके से दिखता है, ये लेटरल डायमीटर और ये एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर, इसका जो रेशियो है वो एंटीरियर पोस्टीरियर का लेटरल के साथ में एक अनुपात दो होता है, लेकिन बैरल चेस्ट में क्या हो जाता है डियर, इंक्रीज हो जाता है आगे की तरफ, तो ये वन इस टू वन हो जाता है। अभी डायग्राम दिखाऊंगा आप लोगों को। सीओपीडी के अंदर करेक्टरिस्टिक बैरल शेप चेस्ट देखने को मिलता, बाकी सीओपीडी पढ़ाऊंगा तब डायग्राम भी दिखाऊंगा। Funnel chest shape chest, funnel का मतलब होता है कीप, कीप जैसे तेल डालते हैं ना अपन, मान लीजिए एक छोटी बोतल में आपको ऑयल डालना है तो उस पर वो फनल डालते, फिर ऊपर से ऑयल डालते तो वो उसी बोतल में चला जाता है। ये सुनो फनल, तो बीच में से गड्ढा होता है फनल के अंदर, तो चेस्ट के अंदर बीच में से गड्ढा हो जाना उसे अपन कहेंगे फनल शेप चेस्ट। तो इसको अपन एक नाम से और भी जानते हैं डियर, इसको अपन पेक्टस, पेक्टस एक्सकेवेटम के नाम से भी जानते हैं। क्या बोलते हैं डियर इसको? पेक्टस एक्सकेवेटम के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, चेस्ट में जिफोइड प्रोसेस के एरिया में चेस्ट अंदर की तरफ धस जाएगा, और ये देखने को मिलता है डियर किसमें, rickets, rickets and Marfan syndrome, Marfan syndrome में देखने को मिलता है। यस डियर, याद रखिएगा रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी से, विटामिन डी की कमी से जो है रिकेट्स देखने को मिलता है बच्चों में, और बड़ों के अंदर मार्फन सिंड्रोम होता है जिसमें कनेक्टिव टिश्यू का डिसऑर्डर है डियर, ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, कनेक्टिव टिश्यू का डिसऑर्डर है जिसमें हाथ और पैर लंबे लंबे हो जाते हैं। ठीक है डियर, पर्सन के हाथ और पैर जरूरत से ज्यादा लंबे, उंगलियां लंबी लंबी हो जाती है, which is known as Marfan syndrome, genetic disorder है। ठीक है, पिजन चेस्ट क्या है, तो पिजन चेस्ट का मतलब देखिए कबूतर का जो चेस्ट होता है वो देखिए फनल शेप में तो चेस्ट पीछे की तरफ धस गया था, इसमें चेस्ट बाहर निकल जाएगा। जैसे कबूतर आपने देखा होगा तो कबूतर का चेस्ट ऐसे राउंडेड शेप में होता है, तो बाहर की तरफ में आता है, इसे बोला जाता है पिजन शेप चेस्ट। तो इसको अपन एक नाम से और भी जानते हैं डियर, पेक्टस, पेक्टस कैरिनेटम, कैरिनेटम के नाम से भी जाना जाता है। यस डियर, पेक्टस कैरिनेटम के नाम से भी इसे जानते हैं। और ये भी जो है किसका एग्जांपल है डियर, ये भी इन दोनों कंडीशन में देखने को मिलता है, रिकेट्स एंड मार्फन सिंड्रोम में ही पिजन चेस्ट भी देखने को मिलेगा। तो याद रखिएगा एक्सकेवेटम, देखिए कैविटी बन रही है मतलब फनल शेप, और बाहर की तरफ आ रहा मतलब कैरिनेटम। ठीक है डियर, कबूतर की तरह कैरिनेटम बन जा रहा है। ठीक है, तो अभी शेप दिखाता हूं आपको। सबसे पहले बैरल शेप, फनल चेस्ट और पिजन चेस्ट क्या होते हैं, तो देखिए तीन डायग्राम अपने पास सामने है। फर्स्ट जो है डियर, फर्स्ट जो डायग्राम है देखिए इसमें चेस्ट बाहर की तरफ आ रहा है इस तरीके से। तो ये जो एग्जाम्पल है ये किसका एग्जाम्पल है डियर? यस, ये एग्जाम्पल अपने पास में थर्ड जो टाइप का था पिजन चेस्ट, पिजन चेस्ट का एग्जाम्पल था, जिसे अपन बोलते हैं पेक्टस कैरिनेटम के नाम से जाना जाता है। देखिए तो ये नॉर्मल अपना हो गया लेटरल पोजीशन, तो इसमें क्या होगा, चेस्ट आगे की तरफ निकल करके आ जाएगा, तो ये कंडीशन पेक्टस कैरिनेटम कहलाएगी। इस केस में क्या हुआ डियर, ये जो है पेक्टस एक्सकेवेटम, बीच में से चेस्ट जो है अंदर धस जाएगा, ठीक है, जैसा कि आपको क्लियर दिख रहा है, ये दोनों निप्पल हो गए, निप्पल के बीच में चेस्ट जो है पीछे की तरफ में धस गया, अंदर की तरफ चेस्ट फनल बन जाता है, तो ये चेस्ट क्या कहलाएगा डियर, फनल चेस्ट कहलाएगा। यस डियर, इसे पेक्टस एक्सकेवेटम कहते हैं। और इस डायग्राम में अगर इसको मैं शो करूं, यस डियर, तो ये नॉर्मल डायग्राम हो गया, और ये देखिए पीछे की तरफ में इस तरीके से चेस्ट ढक जाता है, जबकि इसमें चेस्ट बाहर की तरफ निकल करके आता है। यस और नो। तीसरा होता है डियर, तीसरा टाइप है अपने पास which is known as, yes dear, barrel, barrel chest. Barrel chest है वो किसमें देखने को मिलता है डियर, सीओपीडी के पेशेंट में देखने को मिलेगा, जबकि ये दोनों किसमें देखने को मिलते हैं, रिकेट्स और मार्फन सिंड्रोम में देखने को मिलते हैं। इसमें क्या हो जाएगा डियर, चेस्ट का जो एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर है, यस डियर, वो नॉर्मल हो जाता है, यस, एंटीरियर पोस्टीरियर नॉर्मल हो जाता है लेटरल डायमीटर के, ठीक है। एंटीरियर पोस्टीरियर मतलब ये वाला डायमीटर और लेटरल मतलब ये वाला डायमीटर, ठीक है। तो ये डायमीटर और एंटीरियर पोस्टीरियर जनरली आधा होता है, ये आधा होता है इसकी तुलना में, लेकिन इस केस में क्या हो जाएगा, पूरा ऐसा राउंड शेप जो है चेस्ट हो जाएगा, उसे बैरल बोलते हैं। एक्चुअली पुराने जमाने में बैरल बोलते थे जिसमें धान रखा जाता था। इस तरीके का एक आपने अगर देखा है मूवीज वगैरह में, तो इस तरीके का बैरल होता था, लकड़ी से या मिट्टी से बना हुआ, जिसमें अपन क्या रखते थे, गेहूँ या धान को स्टोर रखते थे। तो ये जो है चारों तरफ से बराबर होता था, तो इसे बैरल शेप बोला जाता है, ठीक है। तो बैरल शेप का चेस्ट हो जाता है, जिसमें क्या होगा डियर, नॉर्मल चेस्ट ये था, यस डियर, नॉर्मल चेस्ट ये था, तो ये आगे की तरफ में जो है बढ़ जाता है। तो यस डियर, इस तरीके से यस, रेशियो जो था एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर का लेटरल डायमीटर के साथ वो एक अनुपात दो था, अभी वो एक अनुपात एक आ जाता है। It is known as barrel chest. और किसमें देखने को मिलता है, सीओपीडी के पेशेंट में देखने को मिलता है, ठीक है डियर, याद रखिएगा। अब एक एबनॉर्मल चेस्ट एक और बात करेंगे which is known as flail chest. क्या बात करेंगे डियर, फ्लेयल चेस्ट। तो फ्लेयल चेस्ट जो होता है उसे पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन भी कहते हैं। देखिएगा क्या होता है, यस डियर। तो अगला है डियर फ्लेयल चेस्ट, यस, और, और paradoxical respiration, respiration, flail chest और पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन क्या होता है, ठीक है डियर। पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन या फ्लेयल चेस्ट क्या होता है, पहली बात तो ये किसमें देखने को मिलता है, तो एग्जाम्पल किसमें ये ऐसा चेस्ट देखने को मिलता है, तो पहले पॉइंट तो डायरेक्ट क्वेश्चन पॉइंट की बात करेंगे, तो ये देखने को मिलता है डियर न्यूमो न्यूमोथोरेक्स के कंडीशन में, न्यूमोथोरेक्स की कंडीशन में करेक्टरिस्टिक क्वेश्चन पॉइंट डायरेक्ट क्या मिलेगा? पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन या फ्लेल चेस्ट देखने को मिलता है। अब समझाता हूं क्या होता है। नॉर्मली क्या होता है, आप और हम जब सांस लेते हैं तो देखिए ब्रीथ अंदर लिया तो चेस्ट ऊपर आता है और ब्रीथ छोड़ते हैं तो चेस्ट पीछे, ब्रीथ अंदर लिया तो चेस्ट आगे और ब्रीथ छोड़ा तो चेस्ट पीछे। लेकिन क्या हुआ, किसी पेशेंट को न्यूमोथोरेक्स हो गया, मान लीजिए राइट लंग के अंदर कोई रोड आकर के घुस गई, तो घुसने की वजह से क्या होगा, लंग्स वहां पे पंक्चर हो गए, तो लंग्स की जो हवा थी वो कहाँ गई, प्लूरल स्पेस में आ गई। तो इस वजह से क्या होगा, जब पर्सन सांस लेगा तब चेस्ट क्या होगा डियर, अंदर जाएगा, और सांस छोड़ेगा तो चेस्ट बाहर आएगा। तो इस तरीके के पैटर्न को अपन फ्लेयल चेस्ट कहा जाता है। तो सिंपली इतना सा है, पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन भी कहते हैं। देखिए नॉर्मल रेस्पिरेशन होता है जब सांस लिया तो चेस्ट बाहर, लेकिन पैराडॉक्सिकल का मतलब होता है उल्टा, पैराडॉक्सिकल का मतलब होता है उल्टा। यस और नो। जहां पे अपन बात करें पैराडॉक्सिकल होने का मतलब होता है रिवर्स, इनवर्स कंडीशन होना, नॉर्मल कंडीशन से जस्ट अपोजिट होना ही क्या कहलाता है, पैराडॉक्सिकल कहलाता है। इसे पैराडॉक्स भी बोलते हैं। तो पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन किसमें देखने को मिलेगा डियर, न्यूमोथोरेक्स में देखने को मिलेगा। तो इस चेस्ट के अंदर देखिए, ये आपको एक चेस्ट पर्सन दिखाई दे रहा है, ये इस साइड में हेड है, इस साइड में इसका क्या है, हेड है, ये हाथ हो गया, आपको थोड़ा इमेज समझा दूं, ये कमर हो गया। तो इसमें देखिए ये चेस्ट, इस साइड का जो चेस्ट है, इस साइड का जो चेस्ट है, एक उधर साइड का चेस्ट हो गया। तो इस साइड के चेस्ट में क्या हो रहा है, जब पर्सन ब्रीथ कर रहा है, ब्रीथ करते टाइम चेस्ट नीचे की तरफ में डिप्रेस होता है, नीचे जा रहा है ब्रीथ, यस और नो। तो this is known as paradoxical respiration, जो कि देखने को मिलेगा किसमें डियर, न्यूमोथोरेक्स के पेशेंट के अंदर। न्यूमो मतलब एयर, थोरेक्स मतलब चेस्ट, चेस्ट के अंदर एयर आ जाना। और ये कब होगा, जब कोई ब्लंट सरिया या कोई रोड घुस जाए या गोली लग जाए किसी पेशेंट को, पेनिट्रेटिंग इंजरी हो जाए, लंग्स पंक्चर हो जाए, उस केस में लंग्स की हवा कहाँ जाती है डियर, कहाँ पे देखिएगा, मान लीजिए ये अपना लंग्स हो गया, तो लंग्स के अंदर ये कैविटी होगी, ठीक है। तो मान लीजिए कोई यहाँ पे रोड आकर के घुस गई, तो अब क्या होगा, एयर लीक होगी कहाँ पे, इस जगह पे, तो लंग्स तो कोलैप्स होते जाएंगे और एयर यहाँ पे इकट्ठी होती जाएगी। This is known as pneumothorax. बाकी इस डिजीज को अपन पूरा डिटेल से पढ़ेंगे, बहुत सारे टाइप होते हैं इसके। टेंशन न्यूमोथोरेक्स का क्या ट्रीटमेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आता है। ओपन न्यूमोथोरेक्स का क्या ट्रीटमेंट है, तो ओपन के लिए गोरटेक्स आता है, सॉरी गोरटेक्स नहीं, यहाँ पे एक सीलिंग आता है वो लगाया जाता है, सील आता है इसके लिए। और इसके अलावा डियर टेंशन न्यूमोथोरेक्स का एक क्वेश्चन आता है, टेंशन न्यूमोथोरेक्स में क्या ट्रीटमेंट करते हैं, तो लार्ज बोर निडल लगा करके हवा को बाहर निकालते हैं। तो ये क्वेश्चन कई बार आते हैं, पढ़ेंगे अपन, इंपॉर्टेंट डिजीज है न्यूमोथोरेक्स, ठीक है डियर, याद रखिएगा। तो फ्लेल चेस्ट किसमें देखने को मिलता है, न्यूमोथोरेक्स की कंडीशन में देखने को मिलता है। और इसमें कैसा रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा, पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है भाई, याद रखना, ओके। चलिएगा नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग pursed lip breathing. चूंकि आज के लेक्चर में हम लोग असेसमेंट पढ़ रहे हैं तो सारे असेसमेंट पढ़ेंगे। तो पर्स लिप ब्रीथिंग का मतलब क्या होता है? पर्स का मतलब देखा होगा आपने, पुराने जमाने में महिलाओं का बटुआ होता था जो कि बंद, ऊपर से बंद हो जाता था जिप से, या सुनो, तो लिप्स को पर्स बना दो, यानी लिप्स को बंद कर दो और उसके अगेंस्ट ब्रीथ छोड़ो। इस तरीके से ब्रीथ को छोड़ने को अपन बोलते हैं पर्स लिप ब्रीथिंग। तो पर्स लिप ब्रीथिंग क्या है? देखिए, पर्स लिप ब्रीथिंग है टेकिंग डीप ब्रीथ, पहले डीप ब्रीथ लो, लिया फ्रॉम द नोज, नोज से ले लिया, and then taking breath out, फिर ब्रीथ को आउट करो from the mouth by purse lip. Purse lip breath out time should be more than breath in. Normal सांस लिया उससे ज्यादा ब्रीथ आउट टाइम होना चाहिए। मान लो मैंने नॉर्मल सांस ले लिया दो से तीन सेकंड में, अब सांस मैं धीरे धीरे छोड़ूंगा, नोज, नोज से सांस लेंगे इस तरीके से, जो है पर्स लिप को बंद रखना है, बंद लिप के साथ में हवा को छोड़ना है। This is known as purse lip breathing. देखिए मैं प्रैक्टिकल करके भी आपको समझा रहा हूं। This is known as purse lip breathing. Important ये नहीं है कि पर्स लिप ब्रीथिंग होती क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि पर्स लिप ब्रीथिंग से होता क्या है और कब इसे यूज किया जाना चाहिए। तो फर्स्ट पॉइंट, दो question point, first question point होती क्या है वो तो डेफिनेशन लिख दिया मैंने। डीप ब्रीथ अंदर लो, मुंह को बंद करते हुए ब्रीथ को बाहर छोड़ो, सांस जितने टाइम में लिया उससे ज्यादा टाइम में सांस को छोड़ना, that is purse lip breathing. अब होता क्या है, question first point, yes dear, yes dear, ये क्या है, it, it increase, it increase oxygenation, oxygenation बढ़ाती है, बॉडी के अंदर ऑक्सीजन का लेवल ये इंक्रीज करेगी। दूसरा point, yes dear, it help to increase gas exchange, gas exchange होने के लिए ये हेल्प करने का काम करती है। दूसरा question point, yes dear, it is used by, used by, कौन इसे यूज करता है? तो yes dear, first option COPD का पेशेंट इसे यूज करेगा, ये ऑप्शन में ना मिले तो अस्थमा का पेशेंट इसे यूज करता है। यस डियर, तो अस्थमा और सीओपीडी दोनों ही केस में डिस्निया होता है। सीओपीडी में क्या होता है डियर, एक्सपिरेशनल, एक्सपिरेशनल डिस्निया देखने को मिलता है। और अस्थमा के केस में कैसा डियर, इंस्पिरेटरी, इंस्पिरेटरी डिस्निया देखने को मिलता है। तो दो यूज तो ये हो गए। तीसरा यूज डियर, तीसरा यूज होता है to prevent, to prevent atelectasis.
एटिलेक्टेसिस। एटिलेक्टेसिस का मतलब होता है dear collapse of the lung या एल्वियोलाई। एल्वियोलाइज के कोलैप्स होने को अपन बोलते हैं एटिलेक्टेसिस। तो एल्वियोलाई कोलैप्स कब होगी? जब ब्रीथ वहां पे बचेगी नहीं। तो अपन क्या करेंगे, ब्रीथ तो डीप ले लिया, ब्रीथ को धीरे धीरे छोड़ो तो एल्वियोलाई कोलैप्स नहीं होगी। यस और नो, क्योंकि वहां पे ज्यादा टाइम तक एयर रुकेगी, क्योंकि आपका इंस्पिरेटरी टाइम से ज्यादा एक्सपिरेटरी टाइम है। तो इस कंडीशन को यूज किया जाता है सीओपीडी के पेशेंट के द्वारा, याद रखिएगा, अस्थमा के पेशेंट के द्वारा, और एटिलेक्टेसिस को प्रिवेंट करने के लिए इस तरीके की ब्रीथिंग की एक्सरसाइज करवाते हैं। तो ये कोई एबनॉर्मल ब्रीथिंग नहीं है, ये एक नॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न है। किन लोगों के लिए? जिनको सीओपीडी है, जिनको अस्थमा है, जिनको एटिलेक्टेसिस होने का रिस्क है। इन तीनों लोगों को कौन सा ब्रीथिंग की एक्सरसाइज करवानी चाहिए बाय the nurse? कौन सी? पर्स लिप ब्रीथिंग की एक्सरसाइज करवानी चाहिए। तो आपको as a nurse, as a nursing officer क्या बोलना है इन तीनों पेशेंट से कि आप जब ब्रीथिंग ले, और ये दिन में कितनी भी बार की जा सकती है, जब भी पेशेंट को याद आए पर्स लिप ब्रीथिंग वो कर सकता है बैठ के, बैठ करके आराम से। ठीक है डियर, यहाँ पे कोई लिमिटेशन नहीं है कि दिन में तीस मिनट चालीस मिनट, याद रखना कई बार ऐसे ऑप्शन आ जाते हैं, नो लिमिट, कितनी भी बार पेशेंट कर सकता है। तो पर्स लिप ब्रीथिंग एक एक्सरसाइज है जिसमें पेशेंट को सिखाया जाता है कि पर्सन को पहले डीप ब्रीथ लेना है नोज से, लिया, लेने के बाद में माउथ पर्स, माउथ पर्स कर दो यानी बंद कर दो, फिर ब्रीथ बंद माउथ से ब्रीथ को छोड़ो, इस तरीके से जो है ब्रीथ को छोड़ा जाता है। ठीक है, it is known as purse lip breathing. इसके फायदे क्या है? इससे फायदा है कि ऑक्सीजन का लेवल ब्लड में बढ़ेगा। दूसरा, help to increase gas exchange, alveoli में, एल्वियोलाई में गैस रुकेगी, रुकेगी तो एक्सचेंज होने के चांसेस भी बढ़ेंगे। यस और नो, गैस सीओ टू इधर आएगी, ऑक्सीजन इधर कैपिलरी में आ जाएगी। यस और नो, तो दो तो इसके यूज हो गए। और कौन यूज करता है? इन तीन पर्सन के द्वारा इसको यूज किया जाना चाहिए, सीओपीडी का पेशेंट, अस्थमा का पेशेंट, और जिसको रिस्क है एटिलेक्टेसिस, लंग्स की एल्वियोलाई का कोलैप्स होने का, लंग्स के कोलैप्स होने का रिस्क है। एटिलेक्टेसिस का मतलब collapse of the lungs alveoli is known as atelectasis. तो इन तीनों पेशेंट को पर्स लिप एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करवाना चाहिए। ठीक है डियर, तो it is not abnormal, it is normal. Yes dear, it is normal. Normal है। कई बार अपन समझ लेते हैं कि ऐसी ब्रीथिंग करना मतलब एबनॉर्मल है। एबनॉर्मल तो तीन पैटर्न मैंने आपको पढ़ा दिए, बहुत सारी चीजें भी अपन ने पढ़ी है, टेकिपनिया, हाइपोपनिया, एपनिया, डिस्निया, है ना, ऑर्थोपनिया, वो सब एबनॉर्मल थे। काइनी स्टोक, बियोट्स रेस्पिरेशन, वो सब एबनॉर्मल थे, ये एबनॉर्मल नहीं है। ओके डियर, अब very important part of this lecture is normal and abnormal breathing sounds. Yes dear, sounds किससे सुनेंगे अपन? साउंड सुनते हैं ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेशन के द्वारा साउंड को सुना जाता है। यस डियर, तो साउंड मतलब स्टेथोस्कोप के द्वारा साउंड को सुनते हैं। किसके द्वारा सुनेंगे डियर? स्टेथोस्कोप के द्वारा। और स्टेथोस्कोप को किसने डिस्कवर किया था? रेनी लेनेक ने डिस्कवर किया था। ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं मैं, कहां पे? कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में, रेनी लेनेक। ठीक है, R E N E L E N N A C, Rene Laennec ने सबसे पहले स्टेथोस्कोप की डिस्कवरी करी थी। स्टेथोस्कोप का काम क्या है? बॉडी साउंड्स को सुनना, लाइक हार्ट रेट सुनना, हार्ट साउंड सुनना। इसके अलावा डियर रेस्पिरेटरी साउंड सुनना, बोवल की, इंटेस्टाइनल की साउंड सुनना, वो काम होता है स्टेथोस्कोप का। तो स्टेथोस्कोप की सहायता से ऑस्कल्टेशन करेंगे और ऑस्कल्टेशन से अपन नॉर्मल और एबनॉर्मल ब्रीथिंग साउंड सुनेंगे। ठीक है डियर, अब बात करें नॉर्मल और एबनॉर्मल ब्रीथिंग साउंड कौन कौन सी होती है। Very very important point, yes dear. तो देखिए मैं बात करूं नॉर्मल साउंड कौन कौन सी है और एबनॉर्मल साउंड कौन कौन सी है। तो नॉर्मल साउंड होती है जनरली तीन, यस डियर। तो पहली को अपन बोलेंगे yes dear bronchial sound, bronchial sound it is normal. दूसरी डियर वैसी broncho vesicular sound, broncho vesicular sound, और तीसरी होती है डियर वेसिकुलर साउंड। अब ये क्या होती है समझेंगे। एबनॉर्मल साउंड, एबनॉर्मल साउंड कौन कौन सी होती है? तो एबनॉर्मल होती है dear stridor, stridor, second dear wheezing, wheezing sound second, wheezing फिर फर्दर दो टाइप की होती है, सिबिलेंट एंड रोंकी, रोंकी। ठीक है डियर। थर्ड जो साउंड होती है which is known as crackle, crackle sound. Stridor जो साउंड है उसका एक एग्जाम्पल भी होता है dear, example like croup sound, croup sound already पढ़ाया, पढ़ा चुका हूं क्रूप साउंड में आपको ट्रेकियो लैरिंगो ब्रोंकाइटिस, अभी और पढ़ा दूंगा। क्रैकल साउंड, क्रैकल साउंड भी दो, क्रैकल साउंड को अपन रेल भी बोलते हैं, R A L E, yes R A L E sound भी इसे कहा जाता है, रेल साउंड के नाम से भी जानते हैं। और ये भी दो प्रकार की होती है dear, fine crackle and second one is dear coarse crackle sound. इसके अलावा dear other abnormal sound like pleural, pleural friction, rub sound, pleural, ये पी है डियर, प्लूरल। और फिफ्थ साउंड जो एबनॉर्मल होती है वो होती है वूपिंग साउंड, वूप या फिर वूपिंग साउंड, जो कि पर्ट्यूसिस में देखने को मिलती है। तो ये तो हो गई डियर नॉर्मल साउंड और ये होगी एबनॉर्मल साउंड। अब क्या फर्क है इनमें, कैसे, कौन सी का क्या करेक्टरिस्टिक है, कैसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है वो पढ़ेंगे। ठीक है डियर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ब्रोंकियल या नॉर्मल साउंड और एबनॉर्मल साउंड बॉडी के किस पार्ट में एबनॉर्मलिटी होगी तो आएगी। देखिएगा नॉर्मल साउंड जैसे ब्रोंकियल साउंड है वो कैसी होती है डियर, ये होती है high pitch, high pitch and coarse sound, coarse या फिर हॉर्स, Harsh sound, H harsh sound बोलेंगे इसे, हार्स साउंड, खरखराहट वाली हार्स साउंड होगी। ब्रोंकोवेसिकुलर है, ये ब्रीजी होती है, ब्रीजी, ब्रीजी का मतलब जैसे हवा चलती है ना इस तरीके से, ब्रीजी शांत आवाज होती है, breezy sound and moderate pitch होती है, मॉडरेट पिच मध्यम होगी, इनकी तुलना में कम होगी। और वेसिकुलर साउंड है वो क्या होगी डियर, यानी ये होगी quiet, quiet and yes low pitch होगी, low pitch, low pitch sound होती है। अब क्या होती है देखिएगा, अभी समझते जाते हैं, अभी आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा कौन सी क्या साउंड लिख दी सर ने, एक एक को समझाऊँगा, बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। चलेगा, सबसे बात करें लोकेशन, तो नॉर्मल और एबनॉर्मल साउंड की लोकेशन की बात करें, फिर एक एक को समझेंगे। देखिएगा, सबसे पहले बात करें अपन यस, तो सबसे पहले आता है यस, ये वाला पार्ट हो गया क्या, लेरिंक्स, ये हो गया अपना एपिग्लोटिस, और ये हो गया ट्रेकिया, ये हो गया ट्रेकिया, और ट्रेकिया फिर अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो जाता है, इजंट it. और फिर ये लास्ट में क्या हो जाएगा डियर, एल्वियोलाई बन जाता है। यस जी, इसमें दो लोब होते हैं और इसमें अपने तीन लोब होते हैं। यस, और राइट, राइट लंग में कितने, तीन लोब, और लेफ्ट लंग में दो लोब प्रेजेंट होते हैं। और ये जो है दो ब्रोंकस में डिवाइड हो जाता है, ये तीन ब्रोंकस में, ये दस सेगमेंट में, ये आठ सेगमेंट में, पूरे एनाटॉमी अपन पढ़ा चुके हैं। अब बात करेंगे डियर लोकेशन की। देखिएगा, अगर मैं बोलूं ये वाला पार्ट हो गया क्या डियर, लेरिंक्स, लेरिंक्स, और ये हो गया ट्रेकिया, है ना, ट्रेकिया में रिंग्स आती है अपने पास में, ठीक है डियर। तो देखिएगा, अगर किसी पेशेंट को लेरिंक्स, ट्रेकिया या ब्रोंकाई के लेवल पे अगर नॉर्मल साउंड आती है, इस लेवल पे आप जो साउंड सुनते हैं उसे बोलते हैं bronchial sound, bronchial sound. Yes dear, इसका मतलब ट्रेकिया, ब्रोंकाई और लेरिंक्स, सॉरी लेरिंक्स, ट्रेकिया और ब्रोंकाई के लेवल पे जो साउंड आप सुनोगे वो नॉर्मल साउंड क्या कहलाएगी, ब्रोंकियल साउंड कहलाएगी। लेकिन मान लीजिए इस एरिया में क्या हो गया, ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, इस एरिया में म्यूकस जमा हो गया, कोई फॉरेन बॉडी आके फंस गया या एडिमा हो गया, लाइक ट्रेकिया में इन्फ्लामेशन हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गया या लेरिंजाइटिस हो गया, इस कंडीशन की वजह से एबनॉर्मल जो साउंड होगी वो क्या कहलाएगी डियर, इधर लिख रहा हूं एबनॉर्मल, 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 और उस साइड क्या है डियर, नॉर्मल, इस साइड क्या है, नॉर्मल। समझते जाइएगा, वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, कोई नहीं समझाने वाला इस तरीके से। इस लेवल पे, इस लेवल मतलब यस डियर, इस लेवल का मतलब क्या क्या आ गया, trachea plus larynx plus bronchus, primary bronchus, इस लेवल पे अगर कोई भी नॉर्मल साउंड आप सुनेंगे, कोई परेशानी नहीं है, तो वो साउंड होगी ब्रोंकियल साउंड। लेकिन इसी लेवल पे अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए, यानी इसी लेवल पे क्या आ जाए डियर, कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए, ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए, या फिर कोई एडिमा हो जाए, या कोई फॉरेन बॉडी आकर के फंस जाए इस एरिया के अंदर, तो जो एबनॉर्मल साउंड होगी वो कहलाएगी स्ट्राइडोर। क्या कहलाएगी डियर? स्ट्राइडोर साउंड कहलाएगी। यानी लार्ज एयरवेज में अगर कोई परेशानी है तो स्ट्राइडोर कहलाएगी, और लार्ज एयर की नॉर्मल साउंड को अपन ब्रोंकियल साउंड कहेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे यहां से लेके, यस डियर, यहां से सेकेंडरी ब्रोंकस से लेके लास्ट टर्मिनल ब्रोंकियोल तक, इसे अपन ब्रोंकियल ट्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं डियर? ब्रोंकियल, ब्रोंकियल ट्री। इस लेवल तक अगर नॉर्मल साउंड आपको सुन रही है तो वो कहलाएगी डियर, क्या कहलाएगी उसे? Yes, broncho, broncho vesicular sound, vesicular sound कहलाएंगे। लेकिन इस लेवल पे अगर कोई एबनॉर्मलिटी हो जाए, लाइक इस लेवल पे किसी पर्सन को यस अस्थमा हो जाए, अस्थमा यही तो होता है ब्रोंकाइटिस, या ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाए, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाए, यस और नो, ब्रोंकाइज कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाए, या ब्रोंकाइटिस हो जाए, ब्रोंकाइटिस हो जाए, तो इस केस में क्या होगा डियर, यहाँ पे इन्फ्लामेशन होगा, ये नैरो हो जाएगी, तो इस केस में क्या होगा, यहाँ पे एबनॉर्मल जो साउंड होगी उसे अपन क्या कहेंगे डियर, वीजिंग, वीजिंग साउंड कहेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट। तो वीजिंग की नॉर्मल साउंड होती है ब्रोंकोवेसिकुलर, और ब्रोंकोवेसिकुलर एबनॉर्मल हो जाए तो वो वीजिंग कहलाएगी। और पूछा जाता है क्वेश्चन वीजिंग, यस डियर, पूछा जाता है अगर किसी पेशेंट को ब्रोंकाइटिस हो गया तो कौन सी साउंड आप एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको लोकेशन पता है भाई ब्रोंकाइटिस इसी लेवल पे होता है, तो ब्रोंकाइटिस हो गया तो उस पर्सन में क्या होगा, वीजिंग साउंड सुनाई देगी। अस्थमा हो गया तो वीजिंग आएगी, यस और नो, याद रखिएगा। मैं बोलूं किसी पर्सन को फॉरेन बॉडी आके फंस गई ट्रेकिया में, तो उसमें कौन सी साउंड आएगी, स्ट्राइडोर आएगी, खरखराहट की साउंड आएगी, ठीक है डियर। और कुछ भी नहीं है, नॉर्मल साउंड कैसी होगी डियर, ब्रोंकियल साउंड होगी, और यहाँ पे नॉर्मल ब्रोंकोवेसिकुलर होगी। नेक्स्ट बात करेंगे डियर एल्वियोलाई के लेवल पे। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग एल्वियोलाई के लेवल पे। ये होगी एल्वियोलाई। एल्वियोलाई के लेवल पे नॉर्मल साउंड है उसे बोलेंगे dear vesicular sound, vesicular sound क्या कहेंगे डियर उसे, वेसिकुलर साउंड कहेंगे। और एल्वियोलाई के लेवल पे एबनॉर्मल साउंड हो जाए, यानी यहाँ पे क्या हो जाए डियर, फ्लूइड इकट्ठा हो जाए, फ्लूइड कलेक्शन हो जाए, किसमें? एल्वियोलाई के अंदर। लाइक फ्लूइड कलेक्शन कब कब हो सकता है? पल्मोनरी एडिमा, पल्मोनरी एडिमा हो सकता है। इसके अलावा डियर कब हो सकता है? न्यूमोनिया में हो सकता है, न्यूमोनिया में हो सकता है, यस फाइब्रोसिस में हो सकता है। इन सभी कंडीशन में पानी इकट्ठा हो जाएगा, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में हो सकता है, पानी इकट्ठा हो जाएगा एल्वियोलाई के अंदर। तो एल्वियोलाई के अंदर अगर पानी इकट्ठा हो गया, यस डियर, तो पानी की बबलिंग साउंड आएगी, उसे अपन क्या बोलेंगे डियर? क्रैकल, क्रैकल साउंड कहेंगे। क्या कहेंगे डियर? क्रैकल साउंड कहा जाएगा। और क्रैकल दो प्रकार की, फाइन और कोर्स क्रैकल। और वीजिंग भी दो प्रकार की, वीजिंग को अपन क्या बोलेंगे डियर? रेल भी बोलेंगे। और वीजिंग दो प्रकार की होती है, कौन सी dear? Rhonchi, sorry sibilant and rhonchi. ठीक है, अब एक एक को अपन डिस्कस से लिखते हुए पढ़ेंगे। अभी मैंने लोकेशन समझाया, आशा करता हूं आपको समझ में आएगा। इससे इजी तरीके से शायद ही आपको कहीं बुक में पढ़ने को मिलेगा। ठीक है डियर, तो बात करूं लार्ज ईयर में नॉर्मल साउंड क्या कहलाएगी? ब्रोंकियल साउंड कहलाएगी। और लार्ज एयरवे में अगर कोई परेशानी हो जाए, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, एडिमा हो जाए, तो जो साउंड होगी वो क्या कहलाएगी? स्ट्राइडोर कहलाएगी। ठीक है डियर, लार्ज से छोटे एयरवे यानी ब्रोंकियल ट्री में अगर नॉर्मल साउंड है, कोई समस्या नहीं है, पर्सन नॉर्मल है, मान लो मैं नॉर्मल हूं तो मेरे जो साउंड आएगी वो होगी ब्रोंकियल, ब्रोंकोवेसिकुलर। लेकिन अगर वहां पे कुछ अस्थमा हो गया या कुछ हो गया, यहाँ की ब्रोंकियल ट्री में कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, तो क्या होगा डियर? कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाए, ब्रोंकाइटिस हो जाए, अस्थमा हो जाए, तो जो साउंड आएगी वो क्या होगी? वीजिंग साउंड आएगी। वीजिंग दो प्रकार की, सिबिलेंट एंड रोंकी। अभी बताता हूं क्या होते हैं। एल्वियोलाई की नॉर्मल साउंड होगी वेसिकुलर साउंड, और एबनॉर्मल साउंड यहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाए, फ्लूइड कलेक्शन हो जाए, like pulmonary oedema, pneumonia, fibrosis, acute respiratory distress syndrome, है ना, ARDS, SARS syndrome, corona, ये सुनो, इन सभी केस में क्या होगा? क्या होगा? क्रैकल साउंड देखने को मिलेगी, क्योंकि पानी भर गया। क्रैकल का मतलब होता है bubbling sound, bubbling sound. Wheezing का मतलब होता है, वीजिंग का मतलब म्यूजिकल साउंड, वीजिंग का मतलब म्यूजिकल साउंड, और स्ट्राइडोर का मतलब हॉर्स, खरखराहट वाली साउंड। ठीक है डियर, याद रखिएगा, these are abnormal sound and these are normal sound. अब एक एक को अपन डिस्कस करेंगे। ये वाली मैं बता चुका हूं, ब्रोंकियल साउंड कै, कैसी साउंड है डियर? यस, ये हाई पिच है, हाई पिच, ये मीडियम पिच और ये लो पिच, हल्की होती है। ये वाली कैसी होगी डियर? हार्श साउंड होगी, ये ब्रीजी साउंड होगी, और ये कैसी होगी डियर? क्वाइट, शांत, एकदम शांत साउंड होगी, जैसा कि अपन ने अभी भी लिखा है। Bronchial sound high pitch and harsh होगी, जबकि ये ब्रीजी होगी, जबकि ये क्वाइट एंड लो पिच, शांत होगी एकदम से। कहां पे? Vesicular sound. अब इनको सुनने के लिए लोकेशन देखिएगा।
मैं बोलूं किसी पर्सन के अंदर आपको साउंड सुननी है, कौन सी साउंड सुननी है? ब्रोंकियल साउंड, तो स्टेथोस्कोप कहाँ रखोगे? तो जाहिर सी बात है लार्ज एयरवेज पे रखोगे। तो लार्ज एयरवे नेक से शुरू होते हैं, तो यहाँ से रख करके अपन इस तरीके से दोनों साइड में अपन इस तरीके से रख करके सुनेंगे। बात करूं ब्रोंकियल ट्री की साउंड सुननी है तो कहाँ से सुनोगे? ब्रोंकियल ट्री की साउंड थोड़ा सा लेटरल आ जाओ और पोस्टीरियर साइड में अपन सुनेंगे। और एल्वियोलाई की सुननी है तो यहाँ से, यहाँ से ये वाली साउंड और पीछे लेटरल पोजीशन पे रख करके अपन स्टेथोस्कोप को सुनते हैं। तो लोकेशन आपको रटनी नहीं है, बस सीधा सा पता है कि एल्वियोलाई कहाँ होती है, ब्रोंकियल ट्री कहाँ होता है, और ये नॉर्मल तो यही होंगे या सुनो, तो इसी लेवल पे अपन क्या रखेंगे, स्टेथोस्कोप को रख के ब्रोंकियल साउंड सुनेंगे, वेसिकुलर सुनेंगे और ब्रोंकोवेसिकुलर और वेसिकुलर साउंड को सुनेंगे। इन्हीं लोकेशन पे अपन एबनॉर्मल साउंड को सुनेंगे। यस इजंट it, समझिएगा। अब एक एक को पढ़ते हैं, ये नॉर्मल बता दी, अब एबनॉर्मल पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे स्ट्राइडोर, फिर वीजिंग, फिर क्रैकल। इसके अलावा जो और पता है मैंने वूपिंग साउंड पर पढ़ाया है, क्रूप पढ़ाया है, वो सब अपन पढ़ते हैं। चलिए बात करेंगे सबसे पहले स्ट्राइडोर साउंड। यस डियर, तो स्ट्राइडोर साउंड कैसी साउंड है dear? Yes, it is harsh, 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 loud, harsh, loud, और कैसी साउंड होगी डियर? कोर्स, कोर्स साउंड होगी, हाई पिच साउंड होगी, हाई पिच साउंड होगी। एक चीज और ध्यान रखिएगा डियर, ये जितनी भी साउंड है वो ड्यूरिंग इंस्पिरेशन आती है। कब आती है? जब सांस लेते हैं। इसका एक अपवाद है, वो कौन है डियर? वीजिंग। वीजिंग को सुनना है तो ये केवल और केवल कब आएगी? ड्यूरिंग एक्सपिरेशन आएगी। तो एक नोट करके लिख लीजिएगा पहले, या ड्यूरिंग एक्सपिरेशन कौन सी साउंड सुनाई देगी डियर? सांस छोड़ते टाइम पे वीजिंग सुनाई देगी। बाकी सभी को सुनना है तो सांस लेते हुए टाइम आपको सुनना पड़ेगा। पर्सन को बोलते हैं ना, जैसे कई बार आपने देखा होगा कभी ना कभी सर्दी जुकाम भी लगा है तो डॉक्टर स्टेथोस्कोप लगा के बोलता है जो लंबी सांस लीजिए, लंबी सांस लीजिए। तो जितनी भी साउंड है वो सांस लेते टाइम सुनते हैं, लेकिन वीजिंग सांस छोड़ते टाइम अपन को सुनाई देती है। सांस लेते टाइम वीजिंग नहीं सुनेगी, बाकी क्रैकल सुन जाएगी सांस लेते टाइम, स्ट्राइडोर सुन जाएगी, और ये तीनों साउंड भी अपन को सुन जाएगी। लेकिन अगर वीजिंग को सुनना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? पेशेंट को बोलना पड़ेगा लंबी सांस लीजिए, हाँ अब छोड़िए। तो जब पेशेंट छोड़ेगा तो वीजिंग साउंड अपन को सुनाई देगी, इजंट it? याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पॉइंट बताया मैंने आपको डायरेक्ट। चलिए बात करेंगे सबसे पहला, तो इसको कब हियर होगी? यस डियर, हियर कब हुई हियर होगी? पहली बात ये एबनॉर्मल साउंड है, हियर कब होगी? Yes dear, during inspiration, inspiration, during inspiration here होगी। और ये जो स्ट्राइडोर है, लोकेशन, लोकेशन कहाँ होगी dear? Yes, large airway, large airway में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए। लोकेशन की जगह कोज लिख दूं यहाँ पे, कोज, कोज क्या होगी डियर, कारण क्या होंगे? लार्ज एयरवे में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, लार्ज एयरवे मींस ट्रेकिया या ब्रोंकाई, ब्रोंकस या फिर लैरिंक्स, इनमें कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए। Yes dear, example like foreign body, कोई फॉरेन बॉडी आके अटक जाए वहां पे। इसके अलावा डियर लेरिंजाइटिस हो जाए, लेरिंजाइटिस हो जाए। यस डियर, इसके अलावा ट्रेकिया में इन्फ्लामेशन हो जाए। यस डियर, ट्रेकिया में क्या हो जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए। इसके अलावा डियर क्रूप, क्रूप हो जाए, उस कंडीशन में भी देखने को मिलेगा। क्रूप पढ़ा चुका हूं, अभी और पढ़ा दूंगा अभी लास्ट में, अभी तीनों पढ़ लेते हैं उसके बाद क्रूप को अपन लेंगे, ठीक है। क्रूप का मतलब ट्रेकिया, लेरिंग्स और ब्रोंकाई तीनों में एक साथ इन्फ्लामेशन हो जाए तो क्रूप कहलाता है, ठीक है डियर। तो क्रूप एक एग्जाम्पल है किसका, स्ट्राइडोर का। क्रूप किसका एग्जाम्पल है? Croup sound is example of stridor sound. Stridor का ही एक एग्जाम्पल है, याद रखिएगा। तो ये हो गई अपनी स्ट्राइडोर साउंड, याद रखिएगा। Harsh, loud and coarse high pitch sound ये होती है, ड्यूरिंग इंस्पिरेशन ये सुनाई देती है। कब कब देती है ये अपने डिस्कस किया। नेक्स्ट बात करेंगे वीजिंग साउंड। तो ये कैसी है dear? Yes dear, it is, it is musical और विस्लिंग। विस्लिंग मतलब सीटी जैसी whistling sound, sound. Yes dear, musical और विस्लिंग साउंड ये होती है। कब सुनाई देती है dear? Hears, hears during expiration, expiration, expiration और एक्सहेलेशन। एक्सहेलेशन, एक्सहेलेशन या एक्सपिरेशन का मतलब होता है सांस छोड़ते टाइम पे ये सुनाई देती है। जैसा कि मैंने बताया सभी इंस्पिरेशन के टाइम, बाकी ये कब, जब सांस छोड़ते हैं तब ये सुनाई देती है। म्यूजिकल साउंड होती है, विस्लिंग साउंड होती है dear. Yes dear, causes, causes कारण क्या होगा? तो यस डियर, कारण क्या है? ब्रोंकियल ट्री, ब्रोंकियल ट्री में अगर कोई परेशानी हो जाए, ब्रोंकियल ट्री में अगर ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, लाइक ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस हो जाए, इसके अलावा पेशेंट को अस्थमा हो जाए, यस और नो, ये कंडीशन यहाँ पे हो जाए तो कंडीशन को वीजिंग साउंड सुनाई देना शुरू हो जाएगी। या फिर ब्रोंको, ब्रोंको स्पाज्म या फिर कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाए, कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाए तो भी एक वीजिंग साउंड सुनाई देती है। और वीजिंग साउंड दो टाइप की होती है dear. First is sibilant सिबिलेंट और रोंकी, सिबिलेंट और रोंकी, यस डियर, सिबिलेंट और रोंकी। अब देखिएगा सिबिलेंट क्या है, तो सिबिलेंट क्या है? Yes dear, high pitch, high pitch sound है। High pitch, high pitch wheezing को क्या कहेंगे? हाई पिच म्यूजिकल साउंड को आप क्या कहोगे? सिबिलेंट कहोगे। और low pitch, low pitch wheezing sound को क्या कहोगे dear? Low pitch wheezing sound को रोंकी कहेंगे। तो हाई पिच जो है वो सुनाई देती है डियर अस्थमा में, लाइक अस्थमा या फिर ब्रोंको स्पाज्म के अंदर सुनाई देती है, याद रखिएगा। और लो पिच जो है सुनाई देती है, एक डिजीज अपन पढ़ेंगे bronchiectasis, permanent dilation of bronchioles. Bronchioles का परमानेंट डायलेशन हो जाए उसे अपन ब्रोंकी एक्टेसिस, एक्टेसिस का मतलब डायलेशन, ब्रोंकियोल्स का परमानेंट डायलेशन ही ब्रोंकी एक्टेसिस कहलाता है। तो इस कंडीशन में रोंकी सुनने को मिलती है। बाकी सिबिलेंट मिलेगी हाई पिच, अस्थमा, ब्रोंकाइट, ब्रोंकोस्पाज्म, इन सब में सिबिलेंट देखने को मिलती है, याद रखिएगा। दोनों ही एग्जाम्पल है किसके? वीजिंग साउंड के एग्जाम्पल है। और वीजिंग ऐसी साउंड है जो कि ड्यूरिंग एक्सपिरेशन सुनने को मिलती है, बाकी सभी है इंस्पिरेशन के टाइम पे सुननी, सुनी जाएगी। ठीक है डियर, चलिएगा नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग क्रैकल साउंड। तो क्रैकल साउंड को अपन रेल साउंड के नाम से भी जानते हैं। अ, एक मिनट, क्लासिफिकेशन अपन ने लिखा है, हाँ क्रैकल को ही रेल लिखा है मैंने, सही लिखा है, कंफ्यूजन हो गया था। यस डियर, तो क्रैकल साउंड को अपन रेल साउंड के नाम से भी जाना जाता है। तो क्रैकल साउंड का मतलब क्या है dear? Yes dear, it is, it is bubbling, bubbling और crackling, crackling sound due to, due to fluid, fluid accumulation, accumulation in alveoli. Alveoli में फ्लूइड एक्यूमुलेशन हो जाए तो क्रैकल साउंड सुनाई देगी। Yes, hears at, hears during, कब सुनाई देगी डियर? ड्यूरिंग इंस्पिरेशन, इंस्पिरेशन सांस लेते टाइम पे ये सुनाई देगी डियर। और कारण क्या क्या है क्रैकल के? Cause, what are the causes? तो क्रैकल सुनाई देगी, yes, pulmonary oedema, pneumonia, ARDS, SARS, जिस भी डिजीज में एल्वियोलाई में पानी भर जाए, एल्वियोलाई के अंदर क्या भर जाए डियर? एल्वियोलाई के अंदर फ्लूइड इकट्ठा हो जाए, फ्लूइड इकट्ठा हो जाए, उस कंडीशन में क्रैकल साउंड देखने को मिलेगी। ठीक है डियर, याद रखिएगा। और इसी अगर पानी नहीं भरा तो क्रैकल की नॉर्मल साउंड क्या होती है? तो उसे वेसिकुलर साउंड अपन कहेंगे, which is quiet and low pitch sound. ठीक है डियर, चलेगा बात करते हैं, दो टाइप होते हैं क्रैकल के। फर्स्ट जो होता है dear, it is known as fine crackle, एंड सेकेंड होता है dear which is coarse crackle, coarse crackle sound. तो फाइन क्रैकल जो है डियर वो होती है माइल्ड कंडीशन में, जब थोड़ा पानी भरता है, सॉरी ये होती है सीवियर कंडीशन में, which is high pitch, high pitch sound. और जब थोड़ा पानी भरता है तो coarse crackle, low pitch sound, low pitch sound होती है। बट ऐसा नहीं है कि एडिमा में ये होगी, न्यूमोनिया में ये होगी, ऐसा नहीं है। इनकी सीवियर कंडीशन में फाइन क्रैकल और माइल्ड कंडीशन में कोर्स क्रैकल सुनाई देगी, जो कि लो पिच होगी। थोड़ा पानी भरा है तो पिच कम होगी ना, लो पिच होगी, और ज्यादा पानी भरा है तो पिच ज्यादा, ज्यादा गहरी आवाज अपन को दिख सुनाई देगी, बबल के फूटने जैसी, बबलिंग, बबलिंग स्पेलिंग देखिएगा, bubbling, B U B double L I N G, bubbling sound, bubbles फूटने जैसी, पट पट पट, इस तरीके के साउंड जो है सुनाई देती है, which is known as crackle sound, और it is also known as rale. It is two type, fine crackle और कोर्स क्रैकल, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है डियर। तो ये अभी अपन ने पढ़ा। अगला जो एबनॉर्मल साउंड है which is known as friction rub या प्लूरल फ्रिक्शन रब। तो फ्रिक्शन रब या प्लूरल फ्रिक्शन रब क्या होता है? Yes dear, it is, it is, yes dear, yes it is leather rubbing like sound. जैसे लेदर के टुकड़ों को आपस में रगड़े तो जैसे साउंड सुनाई देती है वो होती है प्लूरल फ्रिक्शन रब। कारण क्या है डियर? कोज, कोज क्या है डियर? तो इसमें कारण है, यस डियर, प्लूरल कैविटी के अंदर क्या हो जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए, लाइक प्लूरसी वगैरह हो जाए, वहां पे पस इकट्ठा हो जाए प्लूरल कैविटी के अंदर। यस डियर, प्लूरल कैविटी के अंदर क्या हो जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए प्लूरल, प्लूरल स्पेस के अंदर। देखिए यहाँ पे कोई ना तो एयरवे का कोई रोल नहीं है, पानी कहाँ इकट्ठा हो रहा है, प्लूरल कैविटी के अंदर एबनॉर्मल यहाँ पे इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो वो कंडीशन में प्लूरल फ्रिक्शन रब सुनाई देता है। और ये दोनों टाइम सुनाई देगा, सांस लेते टाइम भी और बाहर निकालते टाइम भी, क्योंकि रगड़ेगी ये आपस में जो है रगड़ेंगे, इस वजह से जो है सांस छोड़ते टाइम भी और सांस लेते टाइम भी अपन को सुनाई देंगे। तो यस डियर, ये कब सुनाई देगा? Hears, hears during inspiration and expiration, सांस छोड़ते टाइम, लेते टाइम पे भी और सांस छोड़ते टाइम पे भी अपन को सुनाई देता है डियर, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और सबसे लास्ट में आता है डियर गैस्प और वूप साउंड क्या होता है। तो देखिए वूपिंग या गैस्प साउंड क्या होता है, तो गैस्प या वूप है उसे अपन वूपिंग साउंड भी बोलते हैं। और एक याद रखिएगा, ये यस क्या है, ये क्या है, yes it is example of pertussis, पर्टुसिस का एग्जाम्पल है डियर। पर्टुसिस एक डिजीज होती है जो कि पढ़ चुके हैं अपन कम्युनिटी के अंदर। यस, उस डिजीज के अंदर एक करेक्टरिस्टिक साउंड सुनाई देती है विच इज वूप और गैस्पिंग साउंड, ठीक है। तो याद रखिएगा पर्टुसिस, अ, साइक-, अ, कम्युनिटी के अंदर जो है पढ़ा चुके हैं, डिटेल से आपको समझा चुके हैं, याद रखिएगा। Next abnormal sound is croup. Croup, तो क्रूप क्या है डियर? हार्स ब्रासी इंस्पिरेटरी स्ट्राइडोर, यानी ये किसका एग्जांपल है डियर? स्ट्राइडोर का ही एग्जांपल है, जैसा कि मैंने ब-, आपको बताया स्ट्राइडोर का ही एग्जांपल होता है croup. And low grade fever, worsening symptoms at night and improve during day. तो क्रूप का एक साइन होता है, इसमें फीवर जो है वो कब होगा डियर? फीवर नाइट में आएगा, जबकि डे के टाइम पे पर्सन को फीवर नहीं आएगा। मोस्टली बच्चों में होता है। स्ट्राइडोर मतलब लार्ज एयरवेज के अंदर प्रॉब्लम हो जाए। तो पहला question point, croup sound. Croup sound का कारण क्या है डियर? तो इसका कारण होता है, एक, एक बार एग्जाम में आ चुका है, ट्रेकियो लैरिंगो ब्रोंकाइटिस। यस डियर, ये तीनों एक साथ हो जाए, ट्रेकिया में, लैरिंग्स में और ब्रोंकाई में इन्फ्लामेशन एक साथ हो जाए, तो जो साउंड सुनाई देगी, जो स्ट्राइडोर सुनाई देगा, वो ब्रासी हार्स इंस्पिरेटरी, देखो स्ट्राइडोर है तो इंस्पिरेशन के टाइम ही आएगा, यस और नो, कॉमन सी बात है। तो ब्रासी हार्ट साउंड जो सुनाई देगी उसे अपन क्या कहेंगे डियर? क्रूप साउंड कहेंगे। और क्रूप का करेक्टरिस्टिक फीचर है रात को फीवर आता है, दिन के टाइम पे फीवर नहीं आता। तो ये दो पॉइंट आपको याद रखना है क्रूप के अंदर क्या, पहला तो स्ट्राइडोर का एग्जाम्पल है, स्ट्राइडोर है मतलब लार्ज एयरवे में है, और तीनों में एक साथ। एक बार ये क्वेश्चन आया था क्रूप साउंड कर सेट, ऑप्शन में थे ट्रेकिया, लैरिंग्स, ब्रोंकाई और चौथा ऑप्शन था ऑल ऑफ द अबव। तो वहां पर आंसर क्या गया dear? All of the above गया, क्योंकि ट्रेकिया, लैरिंग्स और ब्रोंकाइटिस तीनों में एक साथ इन्फ्लामेशन होता है। तो ट्रेकियो लैरिंगो ब्रोंकाइटिस इसे अपन कहेंगे, इजंट it? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए, तो आज काफी सारे अपन ने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़े हैं, अ, पल्मोनरी असेसमेंट वाले पार्ट के अंदर। नेक्स्ट पार्ट में अपन इन्वेस्टिगेशन पढ़ेंगे, बट उससे पहले कुछ एमसीक्यूज अपन सॉल्व कर लेते हैं जो आज लेक्चर अपन ने किया उससे रिलेटेड। चलिएगा, पहला क्वेश्चन, यस डियर, नॉर्मल सा है। Normal breathing is termed at, normal breathing को आप क्या कहेंगे? तो नॉर्मल ब्रीथिंग को क्या कहते हैं डियर? यूपनिया कहते हैं। यस डियर, आया हुआ क्वेश्चन है, याद रखिएगा। एपनिया का मतलब एब्सेंस ऑफ ब्रीथिंग, यूकार्डिया का मतलब dear normal heart rhythm, eucardia मतलब नॉर्मल हार्ट रिदम। और क्रूप अभी भी पढ़ा था, टेरिक्यो लैरिंगो ब्रोंकाइटिस, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट, Which breathing sound should be expected during auscultating asthma patient? Yes dear, तो अस्थमा पेशेंट में कौन सी साउंड सुनाई देगी? तो अस्थमा में ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है। अस्थमा में क्या होगा डियर? ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, ये सुनो। और ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन में कौन सी साउंड सुनाई देगी डियर? वीजिंग साउंड सुनाई देगी। और वीजिंग दो प्रकार की होती है, सिबिलेंट एंड रोंकी। तो सिबिलेंट तो होती है हाई पिच और रोंकी होती है लो पिच। सिबिलेंट है वो किसमें होती है डियर? अस्थमा में। और रोंकी किसमें होती है डियर? रोंकी होती है ब्रोंकी, ब्रोंकी एक्टेसिस में, एक्टेसिस के अंदर होती है। याद रखिएगा ब्रोंकिएक्टेसिस का मतलब permanent widening of the bronchioles, bronchioles की परमानेंट वाइडनिंग हो जाए उसे ब्रेक्टी ब्रोंकिएक्टेसिस कहा जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिबिलेंट वीजिंग, सिबिलेंट वीजिंग इसका राइट आंसर हो जाएगा। यस डियर, याद रखिएगा रोंकी किसमें देखने को मिलेगी? रोंकी देखने को मिलेगी ब्रोंकिएक्टेसिस में। क्रैकल साउंड किसमें देखने को मिलेगी डियर? क्रैकल साउंड देखने को मिलेगी यस एल्वियोलाई में फ्लूइड इकट्ठा हो जाए, स्ट्राइडोर लार्ज एयरवेज में, ट्रेकिया, लेरिंग्स या ब्रोंकाइज के अंदर, जिसका एक एग्जांपल था क्रूप साउंड। चलेगा next, a respiratory condition that is characterized by periods of 3 to 4 deep या फिर normal breath, then apnea about 10 second to 1 minute. तो ऐसा पैटर्न बताया था, 3 से 4 डीप ब्रीथ, फिर एपनिया, फिर 3 से 4 डीप ब्रीथ, फिर एपनिया, 10 सेकेंड से 1 मिनट तक का एपनिया। तो ये क्या था डियर? इसको अपन बोलते हैं एबीसी ब्रीथिंग, ए बी सी। तो ए फोर क्या था dear? Ataxic, ataxic breathing, B four था बियोट्स और सी फोर था डियर क्लस्टर ब्रीथिंग। जो भी ऑप्शन में मिले पहले बियोट्स देखना, तो राइट आंसर हो जाएगा बियोट्स। काइनी स्टोक में क्या था? 3 से 4 एबनॉर्मल, फिर 20 सेकेंड का एपनिया, फिर 3 से 4 एबनॉर्मल, फिर ब्रीथ सेकेंड का। कुसमोल में लगातार ही डीप ब्रीथिंग होती रहती थी, हाइपर वेंटिलेशन को ही कुसमोल बोलते हैं, इजंट it? ठीक है, right answer is C. Question is, what is the pursed lip breathing primarily used for? What is pursed lip breathing primarily used for? What is the primary use of pursed lip breathing? तो दो यूज बताए थे, गैस एक्सचेंज बताया था और ऑक्सीजनेशन को इंप्रूव करना बताया था। तो लोअरिंग ब्लड प्रेशर में कोई रोल नहीं है, हार्ट रेट में कोई रोल नहीं, इंप्रूविंग ऑक्सीजन एक्सचेंज। तो दो रोल बताए थे, improving oxygen exchange and increase oxygenation. Oxygenation, blood में ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ाने के लिए दो यूज अपन ने बताए थे। डाइजेशन में इसका कोई रोल है नहीं। Purse lip breathing normal breath होती है, कौन यूज करता है? यस, यूज्ड बाय, यस कौन यूज करता है? Used by, used by COPD patient, and asthma patient. और कौन यूज करेगा? जिसको रिस्क है एटिलेक्टेसिस, लंग्स के कोलेप्स होने का रिस्क है, वो पर्सन इसे यूज करेगा, isn't it? Right answer is C. Question is crackle heard during auscultation of lungs are indicative of. Lungs का ऑस्कल्टेशन यानी स्टेथोस्कोप से सुनते टाइम पे क्रैकल साउंड सुनाई दे रही है, इसका क्या मतलब है? तो यस डियर, क्रैकल कहाँ सुनाई देती है? पहली बात तो एल्वियोलाई पे, तो एल्वियोलाई वाला ऑप्शन ढूंढेंगे। Excessive secretion in the lower airway, तो लोअर एयर में तो कैसे सुनाई देगी डियर? वीजिंग। कैसी सुनाई देगी? वीजिंग सुनाई देगी। Obstructive airway disease, obstructive airway disease like COPD, COPD, तो इसमें भी ब्रोंकाइटिस होता है, इजंट इट? तो इसमें भी कैसी सुनाई देगी? वीजिंग ही सुनाई देगी। Pulmonary oedema and fibrosis, yes dear, pulmonary oedema and fibrosis में कैसी सुनाई देगी डियर? वीजिंग सुनाई, सॉरी क्रैकल साउंड सुनाई देगी, जिसे रेल साउंड भी कहा जाता है। लेरिंगोस्पाज्म में क्या सुनाई देगी? स्ट्राइडोर, स्ट्राइडोर सुनाई देगी। ठीक है डियर, तो राइट आंसर हो जाएगा C. Question is wheezing are often associated with, wheezing किससे एसोसिएटेड है डियर? तो अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन से रिलेटेड है स्ट्राइडोर, स्ट्राइडोर। ब्रोंकोस्पाज्म से रिलेटेड है wheezing, isn't it? Fluid accumulation in the alveoli से क्रैकल साउंड आएगी। और न्यूमोथोरेक्स के अंदर क्या आएगी डियर? न्यूमोथोरेक्स के अंदर फ्लेयल चेस्ट देखने को मिलेगा, फ्लेयल चेस्ट जिसमें क्या देखने को मिलेगा? पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन। याद रखना ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डियर काफी सारा कॉन्सेप्ट आज के लेक्चर में अपन ने सीखा। पल्मोनरी असेसमेंट जो कि काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक था उसको अपन ने सीखा। अगले लेक्चर में हम लोग जो है पल्मोनरी इन्वेस्टिगेशंस पढ़ेंगे, तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता आपको जरूर मिलेगी। Thank you.